आज के इस वीडियो में लुसेंट और अरिहंत जीके के पांच जार महत्पूर्ट परशनों का बारावा भाग लेके आ रहे हैं अगर आप चाहते हैं इस वीडियो का पीडियाप डाउनलोड करना या फिर इसे लाइन बाई लाइन पढ़ना तो आपको ये वाला अप डाउनलोड करना होगा जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बाक्स मिल जाएगा प्ले स्टोर पे से सी अनलाइन एक्जाम लिखकर भी आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को जरूर सस्क्राइब करें उसके बाद बेल आइकन दबाएं उसमें आल सेलेक्ट करें इसी तरह की बेटरिन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए अगर कोई व्यक्ति प्रितिवी की सता के तुलना में चैनलमा की सता पर अधिक उचा क्यों उचल सकता है मतलब कि जितना हम प्रयास करके यहाँ पर धर्टी पर करते हैं उतना प्रयास अगर हम चैनलमा पर करें तो वहाँ पर हम जादे उचाई तक उचल सकते हैं क्यों इस क्वेस्टन के पूछने का यह मतलब है तो ऐसा इसलिए है क्योंकि देखिए हमें अगर कोई वी चीज धर्टी के तरब खीचता है तो ओ है इसमाल जी इसमाल जी मतलब की गुर्टवा करसर बल गुर्टवा करसर बल की बैलू कितना होती है धर्टी पर तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्कॉयर आप इसे लगभग 10 के बराबर लिख सकते हैं यहां पर आपको एक चीज बता दें कि धर्टी पर कुर्टवा करसर बल के बारे में सबसे पहले नूटन ने बढ़ताया और ऐसा नहीं है कि नूटन के पहले कुर्टवा करसर बल लगता ही नहीं था तब ही लगता था लेकिन न्यूटन के द्वारा इसे बताया गया अब होता क्या है कि यदि आपसे हम W और M में फर्क पूछ लें तो हो सके तो आप मेंसे कई लोग बता पाएंगे और कुछ लोग नहीं भी बता पाएंगे कि W और M में क्या फर्क है डबलू बराबर आपका होता है भार और M बराबर आपका होता है द्रबमान अगर हिंदी में बात करें तो वेट और मास डबलू बराबर होता क्या है कि W बराबर होता है M G और M तो M है जैसे कि अगर आपका द्रबमान धर्ती पर अगर मान लीजिए 20 किलो का है तो यहाँ पे जो आपका भार होगा डबलू होगा डबलू बराबर क्या होता है mg होता है यानि कि 20 गूड़े g कमान अगर हम 9.08 की बजाए लगबग में 10 रख दें तो यहाँ पे आपका वजन हो जाएकर लगबग 200 किलो यानि कि आप धर्ती पर तो 200 किलो के हो गए लेकिन अगर हम चंद्रमा के बारे में बात करें तो चंद्रमा पर जो g की बैलू होती है वो g by 6 होता है धर्ती के पेच्छा मतलब कि जो चंद्रमा पर गुर्तवा करसर बल लगेगा वो धर्ती का छाठवा भाग लगता है इस तरह तो यानि कि अगर यही ब्यक्ती वहाँ पर चला जाता है बात करें चंद्रमा पर तो उसका भार हो जाएगा डबलू बराबरे 20 कुडे अब g की बैलू 1 by 6 हो गई मतलब कि इतना जितना लगा है यहाँ पर इसका 6 हो गई 10 by 6 यानि कि 200 by 6 यानि कि लगभग लगभग 30 किलो का यानि कि जो ब्यक्ती धर्ती पर कितना था 200 किलो का उसचन्दमा पर महसूस होगा उसको बतना वजन 30 कीलो यानि कि आप देखेंगे कि आपको यहाँ इतना वजन को लेके उच्छाल मारना है और वहाँ पे वही वजन कम हो जा रहा है तो इसलिए क्योंकि वहाँ पे गुर्तवा करशटबल कम है इसलिए वहाँ पे बेक्ती जादा उच्छल सकता है इस question में हमने ये समझाने की कोशिस की है अगला है कि निमलिखित में से किसका संबंद सफेद नमक से है जो कि सुस्क मौसम के दोरान कुछ छेतरों में भूमी को अच्छादित कर लेता है ये है रे अगर आप गाहों से हैं या फिर आपके आज़ पास कहीं पर कोई भठा रहा होगा बठा मतलब की इट पकाने वाला तो वहाँ पे आप रे के बारे में सुने होंगे आज से दस साल पहले या फिर आट साल पहले इसका यूज होता था कपड़ा धोने में आज तो मान लिजे कि डिटरजेंट का यूज होता है लेकिन उस समय इसी काम यूज करते थे कपड़ा धोने में अगला है कि महात्मा गांधी के बारे में निमलखित में से क्या सही नहीं है तो गांधी जी ने कभी नहीं कहा था कि राजनीतिकों धर्म से पूरी तरह अलग रख देना चाहिए गांधी जी से वैसे तो कई क्वेस्टन पूछे जाते हैं लेकिन एक क्वेस्टन पूछा जाता है कि प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है तो प्रवासी दिवस हर साल 9 जनौरी को मनाया जाता है और 9 जनौरी 1915 कोई कांधी जी दच्छिड अफ्रिका से भारत आयते और इसलिए हम प्रवासी दिवस मनाते हैं आगे बढ़ें तो अगला है कि योजना आयोग का ध्यक्ष कौन होता है तो योजना आयोग के अध्यक्ष होते हैं प्रदाम मन्तरी अब योजना आयोग को की 2015 तक था लेकिन अब इसका नाम चेंज करके कर दिया गया नीती आयोग तो यहाँ पर आपसे अगर नीती आयोग भी पूछ लिया जाए कि नीती आयोग का हेड कौन होता है तो यह भी हमेशा मतलब प्राइम मनिस्टर आफ इंडिया भारत के कधान मंतरी ही होंगे हलाकि इनके एक उपाध्यक्ष भी होते हैं आगे बढ़ते हैं तो उससे पहले आपको बता दें कि योजना आयोग का कारेकाल 5 साल का होता था और योजना और नीती आयोग के ओल नाम ही में नहीं काम में भी डिफरेंस है योजना आयोग 5 साल के लिए सरकार की योजना बनाता था लेकिन नीती आयोग सरकार को सिपारिस करती है बताती है कि अगर आप इस तरह काम करते हैं तो आपको ज़्यादा benefit हो सकता है आगे बरते हैं तो संगिया मंत्री मंदल की बैठक का सभापती कौन होता है तो यह होते हैं प्रधान मंत्री जो भी cabinet का meeting होगी उसके head होंगे मतलब इसके chairman होंगे प्राइम मनिस्टर होता गया है कि कभी कभी प्राइम मनिस्टर अगर नहीं रहते हैं तो जो भी वहाँ पे बड़े मंत्री हैं उनको बनाया जा सकता है लेकिन अधिक मामलों में देखा गया है कि जब भी प्रधान मंत्री बिदेशी दोरों से भारत आते हैं तो उस समय एक cabinet की बैटक होती है वैसे इस समय तो कोछ जादे ही हो रही है आगे बढ़े तो प्रधान मंत्री का कारेकाल कितना होता है तो यह होता है पांच साल जो की पूरी तरह गलत है आप भी अगर परिच्छा में पांच साली आपसन मिले पांच साल, दस साल, आट साल और छे साल तो आप भी पांच साल को ट्रिक कर लिजिएगा जैसे अगर इस तरह का आपसन मिल जाता है तो आप भी पांच साल को ट्रिक कर सकते हैं लेकिन आपको जानना होगा कि यह कितना हथ तक सही है सबसे पहले आपको बता दें कि यह जो पांच साल वाली बात है यह उतनी सही नहीं है दरसल होता क्या है कि प्रधान मंतरी कब तक प्रधान मंतरी रहेगा बहुमत जब तक उनके पास है जैसे कि माल लिजी यहां पे दो तीन दलों ने मिल करके एक प्रधान मंत्री बनाया है क्योंकि इनके पास बहुमत हो जा रहा है तीन दलों को मिला के 272 प्लस हो जा रहा है अब तीन दलों ने 6 महीने के बाद ही एक दल ने अपना जो हाथ है खी दिये जाएंगे तो ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री का कारेकाल 5 साल का होता है लेकिन अगर आपको इस तरह के आपसं दिये जाएं तो आप भी 5 साल ट्रिक करके ही आएंगे आगे बढ़ते हैं तो प्रधानमंत्री के पद से त्याग देने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन कई वीडियो आल्रेडी अप्लोड किया है अगला है कि अभी तक कितने प्रधान मंत्रियों की मृत्यू अपने पद पे रहते हुए हो गई है तो ऐसे तीन प्रधान मंत्री हैं जैसे कि राजीव गादी है राजीव गादी की नहीं हुई थी इंद्रा गादी है और उसके प्रधान मंत्री को पद और गोपनियता की सपत कौन दिलाता है मतलब कि प्रधान मंत्री को सपत कौन दिलाता है तो यह दिला जाता है राश्टपती के द्वारा और आपको बता दें कि राश्टपती को सपत कौन दिलाता है तो राश्टपती को सपत दिलाते हैं CGI मतलब कि Supreme Court के मुख जज तो Supreme Court के मुख जज को सपत कौन दिलाएगा तो इनको सपत दिलाएंगे राश्टपती तो इस तरह सब combination बना हुआ है भारते संबिधान में तो यहाँ पर पूछा गया था कि प्रदानमंतरी को पत की सपत कौन दिलाता है तो यह होते हैं राश्टपती अगर राश्टपती को अपना त्याग पतर देना हो तो राश्टपती अपना त्याग पतर किसको देगा तो राश्टपती अपना त्याग पतर देगा हमेशा उपर राश्टपती को और ज़रूरी है कि यह उनके signature के साथ उनके हेंड राइटिंग में हो आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि किस प्रधान मंतरी ने एक बार अपने पद से हटने के बाद दोबारा पद संभाला था तो ये थी इंदरा कहां दी और जवाललाल नहरू के बाद भारत के प्रधान मंतरी कौन बने तो ये थे गुलजारी लाल नंदा यहां पे मिस्टाइपिंग है तो गुलजारी लाल नंदा थे जवार लाल नहरू के बाद भारत के प्रधान मंतरी बनने वाले ब्यक्ती आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि संसदिय सासन प्रडाली में वास्तविक कारेपालिका की सक्ति किसके पास रहती है तो यह होता है प्रधान मंतरी के पास हाला कि यह भी उतना सटीक उत्तर नहीं है आपको हम बता जे रहें कैसे दरसल होता क्या है कि हमारे संसदिय प्रडाली में हम सबसे बड़ा हेड किसको मानते हैं राश्टपती को, राश्टपती देश का पहला नागरिक होता है, लेकिन यहाँ पे पूछा गया वास्तिविक, वास्तिविक का रेपालगा की सकती तो यह प्रधानमंतरी के पास है, हाला कि यह भी फूरी तरह प्रधानमंतरी के पास नहीं होता है, सबसे बड़ी पावर होत तो यह थे राजियो घादी अब देखे यहां से कई क्वेस्चन बन सकते हैं जैसे पूछा जा सकता है कि प्रधानमंतरी बनने के लिए आपकी नियुंतम उम्र सीमा कितनी हो सकती है तो प्रधानमंतरी बनने के लिए आपकी नियुंतम उम्र सीमा होनी चाहिए 25 साल तो यहाँ पे जरूरी नहीं कि प्रधानमंदरी लोकसभा काई हो क्योंकि ये लोकसभा की हम बात कर रहे थे कि लोकसभा में कम से कम चुनाओ में भाग लेने के लिए आपको पचीश साल होना जरूरी है अगर यही आपसे पूछ लिया जाए कि राजसभा में कितना होना चाहिए तो राजसभा में होता है 30 साल तो एक वेक्ति या तो राजसभा का हो या फिर लोकसभा का हो उसे प्रधान मंतरी बनाया जा सकता है चलिए आपसे एक क्वेशन पूछ लेते हैं और आज की इस वीडियो का पहला कोश्चन होगा हमें कमेंट करके बताईए कि राजपाल की नियुनतम उम्र क्या होनी चाहिए राजपाल की नियुनतम उम्र क्या होनी चाहिए किसी विभेक्ति की नियुनतम उम्र क्या होगी एक ये भी बवस्ता की गई है कि अगर कोई व्यक्ति लोगसभा या रायसभा किसी का सदस्य नहीं है तब भी उसे प्रधान मंत्री या फिर कोई भी मंत्री बनाया जा सकता है बसरते कि अगले 6 महीने में उसको लोग सभा या फिर राय सभा का सदस्य होना जरूरी होगा आगे बढ़ते हैं तो कौन से प्रधान मंतरी एक दिन भी संसद नहीं गये ये थे चौधरी चरण सिंग और देखे संसद के भी कई रूल हैं संसद में क्या है कि आप 6 महीने तक नहीं जा सकते हैं और कई बार ऐसा होता है कि जो ब्यक्ति संसद का सदस्य ही नहीं है वो संसद क्या जाएगा हला कि आपको बता दें कई बार question पूछ लिया जाता है या पिर आपके दिमाग में भी आता होगा कि अगर प्रधान मंत्री लोग सबा का सदस्य है तो क्या वो राज सबा में बैठ सकता है तो हाँ अगर प्रधान मंत्री लोग सबा का सदस्य होगा तब भी वो राज सबा में बैठ सकता है बसरते कि ओटिंग वाली condition में वो ओट नहीं दे पाएगा क्या होता है कि कभी-कभी कुछ प्रस्णों की जबाब देने के लिए प्रधान मंत्री, ग्रे मंत्री या फिर किसी भी मंत्री को लोग सभा या राय सभा में बैठना पढ़ जाता है आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि समिधान के किस अनुचेद में मंत्री परसत की नियुक्ती और पल चियुती का प्रावधान दिया गया है मतलब कि मंत्री कैसे नियुक्त होंगे, कैसे हटाया जाएंगे तो यह है अनुचेद 75 और अनुचेद 370 जो कि अब एक इतिहास बन चुका है यह अभी भी हटाया जा चुका है पांच अगस्त को आगे बढ़ते हैं तो स्वतंतर भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे तो यह थे डाक्टर वीम राव अमबेटकर जो की भारत के समिधान दिर्माता भी माने जाते हैं तो यह स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री थे आपको बता दें कि बात हो रही है 1947 से लेके 50 के बीच की आगे बढ़ते हैं तो मंत्री परस्त के सदस्यों को गोपनियता की सपत कौन दिलाता है तो मंत्री हो और परस्त मंत्री हो कोई भी रहेगा तो उसे दिलाएंगे हमेशा और हमेशा प्रेसिडेंट आगे बढ़ते हैं तो भारत के परदान मंत्री की निक्ति कौन करता है तो यह किया जाता है राष्टपती और राश्टपती इनको सफ़त दिलाते हैं 75 के अनुसार अगला क्वेश्चन है कि लोग सभा में बहुमत दल का नेता कौन होता है तो लोग सभा में बहुमत दल का नेता हमेशा और हमेशा प्राइम मिनिस्टर होता है देखे दरसल होता क्या है कि जो लोक सभा होती है उसमें कितने मेंबर हैं तो 552 नेक्शमम हो सकते हैं अलाकि 443 पद पर ही चुना होते हैं तो इसमें जो बहुमत दल का नेता होगा चाहिए एक पार्टी को बहुमत मिला हो या फिर कई पार्टी को मिला करके उन्हें परधान बंतरी बनाया जाता है यहांपर एक विपच के नेता भी होते हैं और जो कि इस समय कोई नहीं है, विपच्च का नेता का मतलब कि विपच्च का नेता बनने के लिए जरूरी है कि उनके पास 55,700 हो, कितने सांसद? 55, 55 कहां से आ गया है? तो यह है एक बटा दस, जैसे कि 550 का एक बटा दस, तो अगर 55 मेंबर है आपके पास, केवल एक ही को मिला कर के 55 होगा, ऐसा नहीं, तो बस किसी भी एक पारटी के पास, अगर 55 मेंबर है, तो ओर लोग सबसा में, विपच्च के नेता बन सकते हैं, अलग कि वैसे तो आप देखेंगे, कि हर एक पार्टी लोग सबसा में, अपना अपना नेता बनाती है, लेकिन उन्हें वि क्योंकि जो cabinet मंत्री होते हैं अपना जबाब लोक सभा में ही देते हैं यह आगे बढ़ते हैं तो यह अथार्थ कारिपालिका की समस्त सत्ता किसमे नियत होती है तो यह होती है मंत्री परसद में जैसा कि हमने अभी बताया था आपको की प्रधान मंत्री से जादे पावर फू इसको रिबूट करता है तो समभावना क्या है मतलब कि आप अपना computer यूज कर रहे है या फिर आप अपने mobile यूज कर रहे है और वो automatic खुद बग खुद बंद होके तुरंट चालू हो जा रहा है तो इससे क्या है इसमें virus हो सकता है EDP का full-param पूछा गया है यह भी question computer से है तो EDP का full-param होता है electronic data processing इस तरह कई full-param पूछे जाते हैं computer से जैसे की रोम पूछ लिया जाएगा random यह read होता है read only memory read only memory और अगर आप से RAM का पूछ लिया जाए तो random access memory random access memory CPU का पूछा जाता है कई बार central processing unit CPU का central processing unit होता है आगे बढ़ते हैं तो भारत में निर्मित प्रथाम परम computer यह किस तरह computer है तो परम computer एक super computer है और microprocessor किस PD के computer है तो यह है चोथी PD के अगर आप से पूछा जाए कि computer का अविसकार कब हुआ मतलब computer कब से यूज किया जाने लगे तो सही उत्तर है 1946 लेकिन यह किवल बना था computer आम लोगों के लिए उपलब्द नहीं था आम लोगों के लिए उपलब्द होने लगा 1960 से तो यह question कई बार पूछा गया है और चलिए आप एक question का उत्तर कमेंट करके बताईए आज के लिए दूसरा question होगा computer के पिटामा किसे कहा जाता है और आपको बता दें नाम सुरू होता है C से CB CB इस्तरन का नाम है आप इसका full फारम कर दीजिए बस आपको पता चल जाएगा तो आसा है कि अभी तक आपने इस वीडियो को जरूर लाइक कर दिया होगा अगर आपने नहीं किया है तो आप इसे जरूर लाइक कर दीजिए और इसे अपने दोस्तों में भी सेयर करिए आगे बरते हैं तो कौन से प्रधान मंतरी सबसे अधिक समय तक प्रधान मंतरी रहे हैं तो यह है जवारलान नेयरू यह लगबग 1947 में ही प्रधान मंतरी बना दिये गए थे और इसके अलावा भी तीन बार यह रहे प्रधार मंतरी बनने के लिए निवन्तम आयो कितनी होनी चाहिए पचीस सplease क्योंकि लोग सभा का मेंबर होने के लिए कितना होगा 25 साल और राय सभा का मेंबर होने के लिए कम से कम 30 साव और अभी हमने आप से गवर्नर का पूछा था तो गवर्नर के लिए या फिर प्रेसिडेंट के लिए तो 35 साव यह पहला कोशन हमने आप से पूछा था आगे बढ़ते हैं तो संसदीय सासन प्रडाली में सरवर्थम किस दो अधर चलता है भारत के प्रथम प्रदाम्न्तरी थे जोहरला नहरू अगए बढ़ते हैं तो अगला है कि भारत में किसी creation का सदस्य बने बिना कोई व्यक्ति मंत्री पद पर कितने दिनों तक रहा सकता है तो यह 6 महीना मतलब कि आप 6 महीना तक रहा सकते हैं बस आपके कोई क्रिमिनल केस नहीं होनी चाहिए आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए पागल ना हो तो इस तरह आप मतलब कि प्रधान मंतरी या फिर कोई भी मंतरी बनाया जा सकते हैं 6 महीने तक 6 महीने के अंदर अगर आप लोक सभा या फिराय सभा के मेंबर नहीं बन पाते हैं तो आपको अपना पद छोड़ना पड़ेगा चाहे आप कोई मंतरी पद पर हो या फिर प्रदाम मंतरी पद पर ही क्यों ना हो कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या कितनी होती है मतलब की F1, F2, F3 की बात की गई है तो यह होता है F12 तक मतलब की 12 होती है आगे बढ़ें तो कम्पीटर में पढ़े जाने वाले अलग-अलग लंबाई चोड़ाई लाइनों के कोड को क्या करते हैं तो इन्हें हम बार कोड करते हैं आपने देखा होगा हम जब कोई भी प्रोड़क्ट बाई करते हैं तो उस पर कुछ इस तरह की लाइने होती है यहां पर चार, छे, साथ इस तरह कुछ टाइप होता है तो इन्हें हम बार कोड कहते हैं इनको जो पढ़ता है उनको हम बार कोड रीडर कहते हैं बार कोड रीडर आगे बढ़ें तो प्रकास स्वसन का अवस्थर क्या है तो यह है गलाई कुलेट परवती छेतरों में सडकों के औरुद होने का प्राकिर्टिक कारण क्या है तो भूसकलन आपने कई बार सुनाओगा उतराखंड में जो सडके हैं बूसकलन के कारण औरोद हो जाती है मतलब कि धर्दी के कटान के कारण वासपोस सर्जन का संबंध किस से है तो यह है ड्राई जो ट्रोफा से और चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन किस देश में होता है यह होता है चीन में अगर आपसे पूछ लिया जाए कि चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन इंडिया में किस इस्टेट में होता है इन इंडिया तो यह है वेस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल एक चीज के उत्पादन के लिए और जाना जाता है जूट के आगे बढ़े तो अगला है कि गाहों से छोटे कस्बे और बाद में सहर तक लोगों के जानने को क्या कहते है पहले कोई ब्यक्ति गाहों से छोटे कस्बे में आता है इस कस्बे के बाद सहर में जाता है इस प्रकिरिया को क्या कहते है तो इसे कहते है चरड़वार प्रवास fluorescent length में जो chok का prosion क्या होता है मतलब कि जो हम chok üeuge करते हैं जो मतलब कि आपने अगर tube light देखा हो tube light में आप देखते हैं जो सादी होधी में लगाई जाती है वहाँ पो एक chok लगा होता है तो यह current के प्रवाख को कम करने के लिए और continue करने के लिए इसे लगाया जाता है यूरोपिय संग का मुख्याले कहां पर है तो ये है ब्रुसेल्स में बेल्जियम में और प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नबाब कौन था तो ये थे स्विराजु दौला प्लासी के युद्ध के समय तो चलिए आपसे तीसरा कोईशन पूछ लेते हैं और कमेंट करके बताईए कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था ये आज के लिए आपका तीसरा कोईशन होगा जितने भी कोईशन आपसे पूछ रहे हैं इसका उत्तर आपको हमें कमेंट बाक्स में कमेंट करके बताना है आगे बढ़ते हैं तो नियमित मुधरा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने समराज की राजधानी गोशित करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कोन था तो ये था इल्टुतमीस अब देखिये इल्थु तेमीस को गुलामो का गुलाम का जाता है गुलामो का गुलाम और गुलामो का गुलाम कहने का करड़ क्या है कि आप देखेंगे कि सबसे पहले 1208 में गुलाम whence के अस्थापना हो थी कुतुबदीन एबग के द्वारा और ये केवल 4 साल तक रहा पाया 1210 तक चौगान खेलते हुए इसकी देथ हो गई लाहौर में और इसका गुलाम था जैसे कि पहले आपको बता देख कि जो कुतुबदीन एबक के बात कर रहे हैं कुतुबदीन एबक ये खुद गुलाम था अब इसका गुलाम था इलतुतमीज तो होता क्या है कि जब ये मरता है तो इलतुतमीज बनता है तो जो गुलाम का गुलाम हो उसे गुलामों का गुलाम का जाता है हलाकि ये 1210 से लेकर के 1236 तक राज किया और 1236 से लेकर के 1240 तक राज किया रजिया सुल्तान ने जो कि दिली की पहली महिला सासिका थी तो इस तरह गुलाम वन्स चला दू 1206 से लेकर 1290 तक तो ये था इल्दुतमेस जो मुर्दु सिल्वरी धात्विक तत्व गरम होने पर प्रकास में खुला रखने पर सहस्ता से आईने करित हो जाता है उसे क्या करते हैं तो ये से जम होता है और नमलिकित में से कौन सा बिमान भारत का स्वदेश में निर्मित लडाकू बिमान है तो यह है तेजस तेजस के नाम से अभी हम ट्रेन भी चला रहे हैं जो कि अभी प्राइबेट के तौर पे आयार्सी टीसी को देने का स्टाइटिंग की गई है बारा सरकार के दौरा आगे बढ़ते हैं तो संसत के दोनों सतनों के बीच गतिरोध की इस्थिती में संयुक्त अभिमेशन की अद्यक्ष्ता कौन करता है जैसे कि आप इसका उतर जान लेजी पहले लोकसभा अधिक्षक करता है आपको बता दें है इसके बारे में एक पूरी प्रक्रीया सबसे पहले आपको बता दें कि यह लिया गया है आश्ट्रिलिया से और इसके लिए ITC108 काम करत आप देखिए होता क्या है यहां पर हमने बना दिया लोक सभा एक कहानी बता रहा है आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी यह होता है राज्य सभा इसमें है 550 लोग इसमें 250 लोग तीक यहां पर कोई भी बिल पास नहीं हो पा रहे है क्योंकि फास होने के लिए 207 चाहिए और और कोई अगर सब्सक्राश कीола होती है तो उसको यह फिल फ़िल होती है तो जीसे की 50 परसंट सहरेकश आपको डीय। ओर 202 बता तर सरकार के पास है लेकिन ब्रेजिए तो हां पर बिल पास नहीं उपा रही है बाई दबे यहां से पास हो गई लेकि राय सभा में सरकार को बहुमत नहीं है यहां पे किसी के पास भी 125 नहीं है किसी के पास 120 है किसी के पास 10 है तो इस तरह में क्या होगा कि कोई भी बिल लोग सभा में पास हो जाएगी लेकि राय सभा में जा मांग करेगी तो कभी कभी आप से पूछा गया है कि संयुक्ता दिवेश्म को कौन बुला सकता है तो इसे बुलाने का अधिकार केवल और केवल राश्टपती को है मान लेजिए इसमें सरकार के पास 300 है जैसे कि इस समय है तो यहां से तो पास हो जाएगा लेकि रायसवा में रुख जाएगा तो सरकार अब संयुक्ता दिवेश्म बुलाएगी उसमें सभी लोग एक साथ बैटेंगे तो अब 550 ये 250 ये मतलब कि कुल मिला के 800 लोग है अब इसमें से 400 चाहिए सरकार के पास 420 हो गए और जो भी पच्छे उनके पास 380 हो गए तो अब यहां पर यह ब अधान है तो भुलाता तो है राष्टपती लेकिन जब कोई भी अधिवेशन होगा तो उसका एक हेड होगा जो चेयर पर बैठेगा उपर तो ये कौन बैठता है तो ये बैठता है हमेशा और हमेशा लोग सबा का अध्यक्छ तो यही इस क्वेस्टन में पूछा गया था और आपको पता दें कि अभी तक के वहल तीन बार बुलाया गया है क्योंकि सरकार के प्रती लोगों में गलत मैंसे जाता है कि सरकार विपच को लेकर काम नहीं कर पा रही है इसलिए इसे नहीं बुलाया जाता है एक बार दहेश प्रता में और एक बार बैंकिंग में और ए के अध्यक्ष होंगे 2014 के मैन बुकर पर उसकार से सम्मानित किसे किया गया तो ये थे रिचार्ड फ्लैगनन राष्ट्य पुलिस अकादमी कहां पर है तो ये है है हैधराबाद में आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि गांधी जी की अध्यक्षता में एक कमा AICC अध्यक्षन कहां पर आयूद किया गया था ये था बेल गाउं और आपको बता दें कि बेल गाउं में 1924 में ही गांधी जी एक बार कांग्रेस के जो राष्टे कांग्रेस है उसके अध्यक्ष बने थे केवल एक बार तो ये भी कुश्चन कई बार पूचा गया है कि गांधी जी कितने बार अध्यक्ष बने थे तो गांधी जी केवल और केवल एक बार अध्यक्ष बनाये गये थे 1924 में बेल गाउं के अध्यवेशन में अगला है कि भारतिय समिजान में सिविल सेवाओं में कौन सी तीन स्ट्रेडियो में प्रावधान किये गए है तो ये होता है प्रसासनिक, पुलिस और विजेश सेवाओं जो बात हो रही है आईएस, आईपीस की आगे बढ़ते हैं तो डाटा बेस मेंजमेंट सिस्टम मतलब की DBMS में डाटा की समगरी और इसे ती किसके द्वारा परिबासित की जाती है तो ये होता है मेटा डेटा मेटा डेटा के द्वारा इसकी हिसे ती परिबासित की जाती है आगे बढ़ते हैं तो data processing का क्या मतलब है तो data processing मतलब की काम होना बाड़ी जी कुपियों के लिए कोई वीजन का है तयार करने को आप डाटा प्रोसेसिंग कहते हैं प्रत्रम computer network किसे माना जाता है तो यह है अपार्टनेट अपार्टनेट और आप इसे श्टार मार्क कर लिजिए कई बार पूछा जा चुका है अपार्टनेट लिनेक्स क्या है लिनेक्स तो यह open source software है जैसे कि विंडोज होता है और अगर आप mac के बारे में पूछा जाए कि mac क्या है तो यह open source software नहीं है जो apple company बनाया जाता है इसे mac बोलते है और जो विंडोज है linux है यह open source software है ट्रैक बाल किसका उधार है तो जिस तरह माउस यूज़ करते हैं उसी तरह ट्रैक बाल भी होता है ट्रैक बाल एक pointing device है आगे बढ़ते हैं तो वाल स्ट्रीट किसका नाम है तो यह new york के stock exchange का नाम है वाल स्ट्रीट जैसे कि हमारे यहां stock exchange होते हैं उसी तरह new york का है अमेरिका का उसको हम वाल स्ट्रीट बोलते हैं कौटिल यानि की चाड़क के ने जो अर्थ सास्त्र लिखा है या बुक किस पर आदारित है मतलब कि जो भिषड़ो गुप्त कावटिल ये चाड़क के ने के कई नाम है इन्होंने एक बुक लेगी थी अर्थ सास्त्र तो अर्थ सास्त्र किस के लिए है मतलब किस चेत्र के लिए है तो कई बारी से एकोनामिक्स में लोग ट्रिक कर देते हैं लेकिन ये राजनितिक सासन कलापे अधारित है जय विविट्टा को किस रूप में जाना जाता है तो इसको जाना जाता है पारिसित की तंत्र विविट्टा के रूप में निमलिखित में से क्या अनिधिमान वक्रकाल लच्छड नहीं है तो ये एक दूसरे के अवतल होते हैं भारत छोड़ो अंदोलन में अहिंसक जन संघर्ष का प्रारंब बड़े पैमाने पर हुआ इस संघर्ष के लिए करो या मरो का मंतर किसने दिया था तो देखें यहाँ पर कई क्वेस्चन मनते हैं भारत छोड़ो प्रस्ताओं से कई बार पूछा गया है उससे पहले आप जान लिजिए कि करो या मरो का नारा किसने दिया था तो ये दिया गया था मात्मा गादी के द्वारा आपको बता दें कि कई बार ये पूछा जाता है कि भारत छोड़ो आंदोलन मतलब कि कब सुरू किया गया तो ये सुरू किया गया था 1942 में 9 अगस्त 1942 में उसी तरह कुछ और भी महत्तपुर नारे हैं जो कि कई बार पूछा गया है जैसे कि जै जवान जै किसान किसने दिया था नारा तो जै जवान जै किसान ये दिया गया था लाल बहादुर सास्त्री के द्वारा मारो फिरंगियों को ये नारा किसने दिया था तो ये दिया था मंगल पांडे के द्वारा जय जगत ये नारा किस के द्वारा दिया गया था ये थे बिनोभा भावे संपूर्ण करांती तो संपूर्ण करांती का नारा दिया गया था जय प्रकास नरायन के द्वारा चलिए बताए ये बंदे मात्रम का नारा किस ने दिया बंदे मात्रम तो ये दिया गया था बंकिम चंद्र चटर जी के द्वारा बंकिम चंद्र चटर जी के द्वारा देखिए अगर आप के वल वीडियो डाउनलोड कर लेंगे वीडियो का फीडिया तो आपको यह सारी एक्स्ता जानकारी नहीं मिलेगी इसलिए जरूरी है कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए और यहा कहा था साइमन कमीशन वापस जाओ तो यह कहा गया था लाला लाजपतराए के द्वारा लाला लाजपतराए के द्वारा और आपको बता दे हे राम किस ने कहा था यह आप बताईए हे राम किस ने कहा था यह आज के लिए आपका पहला कोशन होगा हे राम किसका प्रमुक ना के लच्छ से टकराती हैं तो क्या निकालती हैं क्या उत्सर्जित करती हैं तो यह निकालती है एक्स क्रेड़े एक्स क्रेड़े गामा क्रेड़े कई तरह की क्रेड़े होती हैं तो यह निकालती है एक्स क्रेड़े विभीन तत्तों के परमाडू में क्या होता है तो विभीन इसमें होते हैं प्रोटान प्लस न्यूट्रान और इसके चालों तरफ चक्र लगाते हैं इलेक्ट्रान इसमें एक परमाडू कर्मांक होता है परमाडू कर्मांक जो की बराबर होता है प्रोटान के इसमें अगर आप उसे न्यूट्रान पूछा जाए तो परमाडू भार में से अगर आप प्रोटान को माइनस कर देते हैं तो न्यूट्रानों की संख्या निकल जाती है अगला है कि निमलिकित में से कौन दीन इलाही का सदस्य बना था तो दीन इलाही धर्म का सदस्य बने थे राजा बिर्बल और कभी कभी पूछा गया है कि ये किस के द्वारा तो इसे नाम दिया गया था दीन इलाही और इसका सदस्य बनने वाले ब्यक्ति थे राजा बिर्बल और आपने अकबर बिर्बल की कहानियों में इनका नाम सुनाओगा इन जानवरों में से किसके जब्रे नहीं होते हैं तो ये होते हैं मिक्सीन और खास करके इसमें मचलिय आती हैं कई मचलियां ऐसे होती है जिनके जबडे नहीं होते हैं तुने हम कहते हैं मिक्सीन तो अगला कोश्चन है कि भोजन प्रकास और अस्थान की प्रतीयस पर्दा कहां पर सबसे एधिक होती है यह होती है निके में निके मतलब कि क्या एकी छेटर में पैदा होने वाले जो निकट संबंदी प्रजातिया होती हैं वहाँ पर प्रतियस परदा होती है भोजन प्रकास और अस्थान की Amnesty International क्या है? Amnesty International है मानवा दिकार संगटन और आपको बता दें कि 200 मानवा दिकार दिवस कब मना जाता है? क्या आपको पता है? तो कमेंट करके बताएए यह मना जाता है हर साल 10 दिसंबर को तो एट्स दिवस कम मना जाता है? एट्स दिवस मना जाता है एक दिसंबर को तो कम्प्यूटर दिवस कम मना जाता है? यह कमेंट करके बताएए कम्प्यूटर दिवस कम मना जाता है? यह आज के लिए आपका दूसरा क्वेशन होगा और आपको हिंट दे दें कि ये भी दिसंबर में ही मनाया जाता है आपके मानवा दिकार दिवस और कम्प्यूटर एट्स दिवस के बीच में अगला कोश्चन है कि निम्लिकित में से किस देश में सबसे लंबी अस्थल सुरंग है अस्थली सुरंग तो ये है स्वीटर जिलेंड में और जील में उस्मा की अत्यदिक मातरा के संयोजन को क्या कहते हैं तो इसको कहते हैं ताप प्रदूसर जो ताप का प्रदूसर होता है उसको हम जील में कहते हैं अत्यदिक मात्रा का सही वजन लिफ्ट में मनुसर का प्रतेच वजन वास्तिक वजन से कम कब रहता है तो ये तभी होगा जब लिफ्ट तेजी से नीचे जा रही हो देखें आपको बता दें कि लिफ्ट से दो या फिर तीन क्वेशन बनते हैं जैसे कि अगर लिफ्ट नीचे जा रही हो तो क्या होगा तो जब लिफ्ट नीचे जा रही होगी तो आपका वजन कम महसूस होगा जो वास्तिविक वजन है उससे आपका वजन कम महसूस वजन होगा अगर lift उपर जा रही हो तो आपका वजन अधिक महसूस होगा और अगर lift नीचे जा रही हो और इसकी रस्ती तूड़ जाए तो आपका वजन जीरो महसूस होगा तो ये तीन condition है और इन पर question पूछा जाता है जैसे कि यहाँ पर आपने देखा कि प्रत्याच्छ वजन कम कब लगता है तो यह लगता है जब lift नीचे जा रही हो कब अधिक लगेगा जब lift उपर जा रही होगी और कब 0 आपका वजन महसूस होगा तो जब lift की रसी तोड़ जाए अगला है कि मिर्दा पर्दन छेतर के संबंद किन से है तो भू उपियो का बिनिमिनियन से है मिर्दा पर्दन का छेतर पल मिर्दा पर्दन मतलब क्या होता है कि मिर्दा का कटाव और मिर्दा पढ़ना रोगने के लिए आपको क्या करना चाहिए तो बिच्छार ओपड करना जरूरी है अगला एकिन अमलिकित में से क्या उच्छी नयाले और उच्छी नयाले दोनों की अधिकारता के अधीन आता है तो यह है मूल अधिकार अगर आपका मतलब मूल अधिकार का उलंगन होता है कोई आपके मूल अधिकार को छीन रहा है आपके मूल अधिकारों को हनन कर रहा है तो इसके लिए आप सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट इन ही दो जगा पर जा सकते हैं देखां नहीं है कि आपका मुला दिकार हनन होता है तो आप जिला जज में जाएंगे, वहाँ पे आप को Parkускो सुनवाई नहीं होगी, आपको सिधे High Court या Supreme Court में ही जाना लगते हैं, ठंडी के दिनों में उस तरह के निवास में रहने लगते हैं इसको कहते हैं रितु परवास इंद धनुस कब बनेगा जब सूरिका प्रकास होगा तो देखे सब से पहले आपको बनता दें कि इंद धनुस तभी बनेगा जब बारिस होí और आसमान में वर्षा की कुछ भूदे हो और यहां पे जब प्रकास पड़ेगा तो अपवर्तन और आंतरिक परवर्तन होने के कारण जो यह भूदे है चमकीली दिखती है और तभी हमको इंदधनुस दिखता है इंदधनुस बनने के लिए जरूरी है कि 12 ना बजरा हो अगला है कि उत्तरी पुर्वे मानसून से किस प्रदेश में बरसा होती है तो यह होता है तमिलाडू में तो अगला कोश्चन है कि जेस्ट फार लाइप इस पुस्तक के रजईता कौन है तो यह है एमिले जोला इस तरह के कई भूख है जो आपके परिच्छा में कई बार वोगहें पूचे गए यह के जैसे कि एक गडाड कर पूद्ध छह्त्रह WOW अमनी पूछ है क्या आपको पता है कि इसके राइटर कौन है है तो इसके राइटर है अरूंधती राय अरूंधती राय है इसकी रायर एंधास क्याल धास कैपिटल ज उस सारे कोश्न कही बार पू ये इनकी रचना है और आपको बता जहें इसी तरह एक question कई बार पूछा गया है जैसे कि हर्स चरित तो हर्स चलित के लेकक कौन है तो हर्स चलित के लेकक है बाणबट ये राजा जो हर्स थे उन पे लिखी गई थी बुक और इसी तरह जहासी की रानी ये भी पूछा गया है कई बार जहासी की रानी ये किसके दोरा लिखा गया है तो जहासी की रानी लिखा गया है ब्रिंदा ब्रिंदा बन लाल भर्मा है इनके द्वरा लिखे गई थी और रगुबंस जो महा काब है किसके द्वरा लिखा गया है रगुबंस तो रगुबंस लिखा गया है महान कभी काल इदास के द्वरा काल इदास के द्वरा तो इस तरह कई क्वेस्टिन कई बार आपसे परिच्छा में पूछे जाते हैं उन्हें आपको याद करने की जरूरत है जब आए बढ़ती है तो खपत भी की सनपात में बढ़ती है तो यह बढ़ती है कम अनपात में और आश्टिय द्रिष्टि कोड की द्रिष्टि से क्या सुछ में द्रिष्टि कोड को दर्थाता है तो टास्कों की विक्री का द्यान मतलब की बड़े चीज में छोटे का द्यान सुछ में द्रिष्टि कोड होगा अगला है कि पूजी बजार का संबंध किस्से है तो यह है दिर्गकालिक निदी से यह एकोनामिक्स की सारे क्वेस्चन है भारत में नई क्रिसी रणनीती कब सुरू की गई तो यह सुरू की गई उननी सो चाच्ट में जब हमने क्रिसी का पैदवार बढ़ाना सुरू किया त अगला कोश्चन है कि फसलो का वरतन क्यों अनिवार है तो अगर मिर्दा की उरक्ता को आप बढ़ाएंगे तभी फसलो की जो क्वालिटी होगी और क्वान्टिटी होगी दोनों बढ़ेगी उत्प्रेजक कन्वर्टर समानता किस्से बनाया जाते हैं यह होते हैं संक्रांत धातू आतिस बाजी में मतलब कि जब पटाका जड़ाया जाता है तो उसमें जो हमको हरा रंग मिलता है जब पटाका ऊपर जाके तुप फूटता है तो जो हरा रंग मिलता है यह किसके कारण होता है यह होता है बेरियम के कारण यह कोईस्टन कई बार पूछा जा चुका ह जिस निर्यात और जिस आयात की मुल्व में अंतर को क्या कहते हैं जिसको कहते हैं ब्यापार सेज आयात मतलब क्या होता है आना निर्यात मतलब क्या होता है देश के बार जाना अगला कोश्चन है कि पारिस्थित की तंत्र किस से मिलकर बनता है तो पारिस्थित की तंत्र बनता है जैवी समुदा है और उसके निर्जीव गटक के मतलब की पालिस्तित की तंत्र क्या होता है तो जीव जन्तु हो का अब जीव जन्तु में मनूस से ब्याद जाएगा जो पर्यावलरड है खास करके जो पेंड़ पोदे हैं उनके साथ जो combination है इसके अध्यन को हम कहते हैं पारिशित की एकोलाजी कहते हैं तो इसमें जो जीव समुदा है और जो निर्जीव है या फिर जो पेंट पहुदे हैं सब के मिलने से बनता है पारिशित की तंत्र बिंडोज एंटी की क्या विसेचता है तो बिंडोज एंटी क्या करता था मल्टी प्रोसेसिंग को सपोर्ट करता था मतलब कि एक साथ कई काम कर सकता था वाटरलू यूद में मेनो पुलेरियन को अंत में किस वर्थ पराजे मिली तो ये मिली थी सन 1815 में आगे बढ़ते हैं तो भारती राष्टी कांग्रेस की प्रथम महिला अधक्ष कौन थी तो ये थी एनी बेसेंट देखे भारती राष्टी कांग्रेश से कई question पूछे जाते हैं जैसे कि पूछ लिया जाएगा कि भारती राष्टी कांग्रेश मतलब कि कब बनाया गया तो 1885 में किसने बनाया तो A.O. Yume के द्वारा बनाया गया था यहाँ पे पूछा गया है कि पहली महिला अजक्ष कौन थी तो यह थी एनी बेसेंट कई बार पूछा जाता है कि क्या राष्टी कांग्रेश के कभी अजक्ष बनेते महात्मा गांदी जी तो हां मात्मा गादी जी एक बार अध्यक्ज बने थे 1924 में कहां पे तो बेल गाओं के अधिवेशन में बस एक बार बने थे बेल गाओं के अधिवेशन में तो आसा है कि अभी तक आपने इस वीडियो को जरूर लाइक कर दिया होगा अगर आपने नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसे दवा कर इसे जरूर लाइक कर दीजिए अगला है कि भारती समिधान के अनुछे 14 में जो प्रियुक्त मुहाबरा है कि क कानून के दिश्टी में सभी समान है यह कहां से लिया गया है तो यह लिया गया है ब्रिटेन से मतलब इसमें क्या है कि हम किसी से धर्म कैदार पे कोई भेदबाव नहीं करेंगे यह सब अनुछे 14 है कानून के दिश्टी में सभी समान है चाहे हो कितना भी बड़ा बिक्ती क्यों न हो तो यह लिया गया है ब्रिटेन से इन फैक्ट आप यह देखेंगे कि जो भी हमारे यहां संसदी सिस्टम है जैसे कि लोकसभार, राजसभा प्रधान मंत्री, कैबिनेट यहां तक की डियम जो डिस्टिक में जिस्टेट होता है डियम यह सब जो सिस्टम आप देखते हैं सब लिया गया है ब्रिटेन से समाज में अपराद होते हैं इसलिए राज का अस्तित्व है अन्य था राज की कोई आँ सकता नहीं होती है यह किसने कहा था यह कहा गया था हबड इस्पेंसर के द्वारा कोणारक में प्रसिद सुर्य का मंदीर का निर्मार किसने करवाया था तो यह नरसिंग अन्य प्रथम के द्वारा कराया गया था कोणारक में प्रसिद सुर्य का मंदीर आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि अलफा बीस किस्से बनते हैं तो यह बनते हैं कवको के द्वारा सामयवाद के अनुसार समाज का मुख्य दुस्मन कौन है तो सामयवाद के अनुसार जो प्राइबेट संपत्ती है यह इसकी प्रमुख दुस्मन है मलेरिया पर जीवी को निमलिकित में से कौन सी अवस्था संक्रामक है तो यह है इस पोरो जोईट जो मलेरिया होता है उसकी अवस्ता के बारे में बताया गया है जस्पाल राणा किस खेल से सम्बंदित है तो यह कहलते हैं निसाने बाजी और चलिए आप से तीसरा कोईशन पूछ लेते हैं आप हमें कमेंट करके बताइए हीमादास किस खेल से सम्बंदित है हीमादास अभी यह बहुत चर्चित में है और उन्होंने लगतार 5-6 मेडल जीता था कि वह एक से डेड़ महीने में आप कमेंट करके बतारिए हिमादार जोगी हशम की है तो यह किस खेल से संभन्सदित है या फिर क्या है आपको हमें कमेंट करके बताना होगा अगला है कि भारत में बंद जीव संरचड अधिनियम कब लाए गया था मतलब कि जो भी बंद में जीव है उनका संद्चड करना है तो ये लए गया था 1972 में और अगर पूछ लिया जाए कि बंध संद्चड अधिनियम कब लाया गया बन जीव नहीं केवल बन संरच्छड तो यह लाएगा था 1980 में इसके आठ साल बाद आप ऐसे आज़ा रख सकते हैं पहले बन जीव आया 1972 में आठ साल बाद आया बन संरच्छड आरकोच किस प्रकार के चट्टाने हैं तो यह हैं अवसाधी चट्टाने और अंतर राश्टी ओजोन दिवस कब मनाया जाता है तो यह मनाया जाता है हर साल 16 सितंबर को देखिए ओजोन मतलब की ओतरी होता है यह जो सूरी की पराबैगने केड़े आती उनको रोकता है और अगर यह केड़े उसी तरह धर्दी प्या जाती तो कई तरह के चर्म रोग हो सकते थे लेकिन इन्हें यह रोकती है ओतरी और इसको मतलब इसके बारे में लोग को जाग रोक करने के लिए हर साल 16 सितंबर को मनाया जाता है अंतर राष्टी उजोन दिवस आपको बता दें कि इसको सबसे ज्यादा नुकसान सीपसी गैस करती है इसका फूल फारम है क्लोरो फ्लोरो कार्बन अंडे से नया निकला टैड़ पूल किसके माध्यम से स्वास लेता है यह होता है बारी गल्फड़ों से आगे बढ़ते हैं तो किसी के अत्यदिक विसेसिक्रित रूप का संबंध किस्से है जिसमें की काफी चाय रबड जैसी फसले उगाए जाती है तो देखे चाय एक बगानी फसले यह तो आपको पता ही होगा भले आप काफी और रबड को पर होता है इंडिया में तो यह होता है करनाटक में करनाटक में और अगर चाय का पूछ लिया जाए तो चाय का उत्पादन होता है असम में चाय सबसे बेस्ट चाय कहां की होती है तो वेस्ट बंगाल में दार्जलीन है दार्जलीन की जो चाय होती है सबसे बेस्ट होती है लेटन भाट सा में वाईयरस का क्या अरथ है? यह अ पौईजन मतलब कि बिस जैविक प्रक्रिया में ये वाई जीव और अवाई जीव दोनों ही कैर्विंग पदारतों को अख्रमित करते हैं तो यह है कमपोस्टी करلर already जो हम कमपोस्ट खाड़ जो दोनों होते हैं य जीवी और य जीवी दोनों क्या हो जाते हैं और संक्रमित हो जाते हैं अगला है कि पौधो के किस भाग में उपताओ नहीं होती है तो यह होता है जड़ पौधिक है जो जड़ होता है इसमें उपतुचा नहीं पाये जाती है अंतरवेसी विवयोजक मतलब की मेरी स्टेम यह किसमें पाये जाते हैं तो यह होते हैं आंतरिक नोड में और सूपर कंडॉक्टर ऐसे पदारत हैं जो की विद्धुत करण्ट के प्रवा को नियूंतम रोधित देते हैं जो सुपर कंप्यूटर होते हैं मतलब कि एक होता है इक होता है नान कंडॉक्टर मतलब कि जिसमें से बिद्धुत प्रवाईत हो सकती है एक होता है जिसमें से बिद्धुत प्रवाईत ना हो सकती है जल सता पर तेल की पतली परत र कोई प्रकास की किरड किसी पे टकरा के चली आती हो इसको हम परावर्तन कहते हैं एक होता है अपवर्तन अपवर्तन में क्या होता है कि किसी भी तलाब की पेंदी हमको थोड़ा सा उपर महसूस होती है गिलास में कोई सिक्का होता है तो हमको उसका जगह दूसरे जगह दिखाई देता है गिलास में पानी है और उसमें अगर हम कोई चछड डाल रहे हैं तो ये चछड हमको थोड़ी सी मुड़ी हुई महसूस होती है ये होता है प्रकास का अफवर्तन अब हीरा हमें क्यों चमकता है तो हीरा के चमकने का कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है हीरा के चमकने का कारण अगला है कि हासमान प्रतिफल का नियम किस पर लागू होता है तो ये सबी सेक्टरों पर लागू होता है यह एकनामिक से कुईस्टन है नौकरशाई का साबदी कर्द किसके द्वारा सरकार की बयोस्ता से है तो यह करमचारी जो करमचारी होते हैं जो government servant होते हैं इनको हम नौकरशाई के तभर रखते हैं संगिय सरकार किस और रुप की होती है तो संगिय सरकार मतलब कि Central Government ये केंदर और राजियों के बीच के करार के रूप में होती है आगे बढ़े तो संसदी और राश्टपती प्रडाली के सरकार के बीच मुखिता क्या अंतर होता है तो देखे संसदी में क्या होगा कि संसदी कंट्रोल करता है और ये संसदी प्रडाली तो पूरे देश में होती है लेकि राश्टपती प्रडाली क्या होता है कि अगर किसी भी स्टीट में राश्टपती सासन लग गया है तो वहां का जो भी काम होगा सारे संसद के द्वारा जैसे की बिल पार्थ करना बजट पेस करना ये सब संसद में होता है आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि मुख्य पीड़क जन्तु नासी गूड किसमें होते हैं मुख के पीड़क जनतुना सिगूर किसमें होते हैं तो यह होते हैं पोगांबिया में ग्रीन हाउस प्रभाव मुकेता वाई मंडल में किसके ब्रिदी के कारण होता है यह होता है कार्बन डायकसाइड के ब्रिदी के कारण अगर कार्बन डायकसाइड के ब्रिदी होगी तो महां पर ग्रीन हाउस इपेक्ट होगा और धर्ती का तापमान बढ़ेगा जो भी ग्लेशिया रहो पिखलेंगे और धर्ती पर तबाई आ सकती है हरित ब्लाकों का संबंद किस से है तो जो जैवी इंटे होती हैं बायो ब्रेक्स इंदी से संबंदित है हरित ब्लाक भारत ने अपना पॉलियो मुक्त स्टेटस किस महा में मनाया था तो यह मनाया था फरवरी 2014 में पॉलियो मुक्त होने का स्टेटस बारत ने मनाया फरवरी 2014 में आगे बढ़ते हैं तो विबिन कंप्यूटर केबिल और किसके द्वारा लैन से जुड़े होते हैं तो यह होता है इंटर पूल पारम Central Processing Unit, ALU का फूल पारम पूछा जाता है arithmetic logic unit, CU का पूछा जाता है control unit, कई बार CD का पूछा जाता है तो इसका होता है compact disc, तो चलिए आप से question पूछ लेते हैं computer के पितामा किसे कहा जाता है, यह आज के लिए चौथा और अंदिम question होगा, comment करके बताएए computer के पितामा किसे कहा जाता है carbonic योगिक किस प्रकार के होते हैं, तो यह होते हैं, सस्वनियोजिक योगिक और vitamin E के अभाव में क्या होगा, तो president चमता में कमी हो जाएगी vitamin A से क्या होगा, तो रताओदी होगी vitamin B से बेरी-बेरी, vitamin C से इसकरवी, vitamin D से रिकेट्स, और vitamin E से प्रजिनल रिलेटेड प्रॉब्लम पूर्टगालियों की पहले factory कलिकट 1520B में किस ने अस्थापित की, तो यह अस्थापित किया गया था वासको डिगामा के द्वारा, अब देखिए इस एकी question में चार question बनते हैं, जैसे पूछा जाता है कि वासको डिगामा भारत कब आया तो वासको डिगामा भारत आया था 1498 में, 1498 में दूसरा question पूछा जाता है कि वासको डिगामा भारत में मतलब कि अपनी पहले factory कब लगाया तो 1500 में इसके अलामा पूछा जाता है कि वासको डिगामा किस देश का था तो यह एक पुर्तगाली था और एक question पूछा जाता है और किवासको डिगामा भारत में किस अस्थान पे उतरा तो ये उतरा केरल याने की कलिकट में तो इस तरह एक ही question से आपको लगबग चार question पूछे जाते हैं अगला है कि डचों ने अपनी पहली factory 1605 इस भी में कहां पे अस्थापित की तो ये इनोनन लोगों ने लगाया मुसली पट्टनम में और डच ने अपनी पहले factory कब लगाई 1605 में ये भी कई बार पूछा गया है British East India Company का प्रथम governor कौन था तो ये था Tom Nuss Smith और British East India मतलब भारत में कब आई तो ये आई थी लगबग 1600 के करीब लेकिन इसने अपनी फैक्टरी लगाई सूरत में 1613 में और ये जहांगीर का कारेकाल था जहांगीर जो की अकबर का बेटा था और उसी समय जो इस्ट इंडिया कमपणी थी वो अपनी कमपणी सूरत में लगाई देखें वहाँ पर company का मतलब एक warehouse था warehouse का मतलब यह है कि वहाँ पर आप इस टोर रूम कर सकते हैं वहाँ पर बाहर से समान आते थे उनके देश से और वहाँ पर कठा किया जाता था बाद में वहाँ से बेचा जाता था वहाँ पर ऐसा कुछ नहीं था कि समान बन रहे थे आगे बढ़ें तो अगला है किसे जहांगीर ने खान की उपादीज़ सम्मानित किया तो यह था हाकिंग्स और आपको याद हो तो इसने permission लेने आया था लेकिन इसको permission नहीं मिली थी तो जहांगीर ने इसे खान कहा था तो यह था हाकिंग्स आगे बढ़ते हैं तो 1998 में वासको डिगामा भारत में कहां पर उतरा था देखिए अभी एक question आ गया हमने अभी आपको बताया तो यह उतरा था कलिकट में कलिकट मतलब की केरल में इसने अपनी जो फैक्टरी है कलिकट में ही लगाई 1500 में पुर्तगाली था यह आपको याद रखना है वासको डिगामा कहां का रहने वाला था अधिके question आ गया तो यह था पुर्तगाल का पूछा जाता है कि वासको डिगामा कहां का था कब आया और इसने अपनी फैक्टरी कहां लगाई तो इस से तीन से चार question बनते हैं वा अंग्रेज जदिकारी समराट जिसको समराट जहांगीर के जर्बार में आकर भेट किया था तो यह साथ सर टामस रो और आप देखेंगे कि दो अंग्रेजाय थे एक Hawking स्था जिसको की परमीशन नहीं मिली इसको परमीशन नहीं मिली लेकिन जब दूसरा आया अंग्रेज जिसका नाम था सर टामस रो इसको जहांगीर ने कमपनी लगाने की पर्मिसन दे दी जो की एक राजा के रूप में सबसे बड़ी गलती थी और यही गलती जाके आगे पूरे देश को एक मतलब गुलामी के पर्था में डाल दिया आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि गोवा, दमन और दीव का उपनिमेसी करड मूलता किया गया था किसके द्वारा तो पूर्तगालियों के द्वारा आप देखेंगे कि यह जो पूर्तगाली हैं भले ही भारत में अंग्रेजों से बहुत पहले आ गए क्योंकि अंग्रेज आये थे लगबग सोलसों में, पूर्तगाली आ गए लगबग पंद्रसों में मतलब कि सौ साल पहले आ गए, सौ साल पहले एक लंबा टाइम पिरियड होता है लेकिन यह पूर्तगाली कभी भी पूरे भारत पे कबजा नहीं कर पाए, कभी भी और यहां पे इतनी असानी से कबजा इसलिए कर लिया गया क्योंकि यहां के राजा आपस में लड़ रहे थे तो यह पुर्तिगाली पूरे भारत पे नहीं कबजा कर पाए क्योंकि इनकी सेना मजबूत नहीं थी फिर भी यह लोग गोवा, दमन और दिव इस तरह के जो समुद्र के किनारे वाले जो छोटे छोटे श्टेट थे उन पे असानी से कबजा कर लिया और उससे असानी से कबजा करने का कारण यह था कि इनकी जो नौ सेना थी वो बहुत पावरफुल थी आप देखेंगे कि अंग्रेजों के आने के बावजूद भी यह लोग गोवा और दमन दिव को नहीं छोड़े मतलब कि अंग्रेजों ने बहुत कोशिस किया फिर भी यह लोग गोवा छोड़के नहीं गए तो इस तरह इनकी नौ सेना बहुत पावरफुल थी और यही कारण है कि यह लोग भारत के आजाद होने के बाद भी टिके रहे अगर आपसे ये पूछा जाए कि भारत कब आजाद हुआ तो आपका उत्तर होगा 1947 में लेकिन अगर ये पूछा जाए कि गोउा कब जाद हुआ तो गोई आजाद हुआ 1961 में मतलब कि आप देखेंगे कि ये लोग मतलब इनकी नो सेना इतनी पावरफुल थी कि 100 साल पहले आने के बावजूद भले ही पूरे रेज़ पे कबजा नहीं कर पाये लेकिन जो समुद्र के किनारे वाले स्टेट थे उन पे कबजा कर लिया और गुवा को आजाद कराया गया 1961 में ये क्वेशन कई आपसे पूछा गया है अगला है कि किस अंग्रेज ने पूर्तगालियों को सौली या फिस स्वाली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अस्थान पे आराया था तो ये अंग्रेज था थामस बेस्ट जब से अंग्रेज आये तब से अंग्रेज और पूर्तगालियों के बीच हमेशा युद होता गया और हमेसा अंग्रेज मतलब की powerful होके उपरे वह पुर्तगाली कौन था जिसने गुवा पर अधिकार कर लिया था तो यह था अलफानसो डी अलबुकर्क अलफानसो डी अलबुकर्क यह पहला पुर्तगाली था जिसने गुआ पे कबजा किया और ये कबजा रहा 1961 तक बारत में East India Company का पहला Governor General कौन था तो ये था Warren Hastings देखिए कई होते हैं एक वाय सराय गवर्नर जनरल गवर्नर जनरल आप बंगाल और पूरे भारत का गवर्नर जनरल तो इसमें केवल गवर्नर जनरल पूचा गया है ये वारेन हैस्टिंग्स इस तरह जो भी गवर्नर जनरल और वाइसरा हैं उनके लिए हम आपको एक सेपरेट वीडियो देंगे तो आप उसके लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए अगला है किस यूरोपिय ने बारत में सबसे पहले अपना बैपार फैलाया और प्रभावित कि तो यह थे पुर्तगाली मतलब कि यह कोईशन पूछा जाता है और कई बार तो अगर आपको याद हो केवी सी में एक साल जब केवी सी पांच करोड के लिए होई थी मतलब कि जो केवी सी होता है कौन बनेगा करोड़ पती यह पहले सुरुआत में एक करोड़ के लिए लोग थे वो पहले आए और बाद में गए तो यही लोग थे पुर्तगाली यह लोग देखें आप 1498 में ही आ गए थे और गए 1961 में अगला अगी प्रतम करनाटक युद का कौन सा तातकाली कारड़ था जो तातकाली कारड़ उससमें करनाटक युद हुए थे करनाटक अंग्रेजों और फ्रांस के जो लोग थे फ्रांसीजी थे उनकी बीच हुआ तो वहां पर जो अंग्रेज थे यह फ्रांसीजी जहाजों का अधिगरण कर लिये थे और इसलिए पहला करनाटक युद हुआ आप देखेंगे कि जब से मतलब अंग्रेज आ गये यह फ्रांस जान कर ये जहां पर यूरोप वासियों को सरोत्तम सोरा और अफिम प्राप्त होता था तो ये है बिहार आज का बिहार नहीं ये बिहार पहले बड़ा हुआ करता था इसमें उडिसा और ये जो जारखंड है इस तरह के चेतर भी स्वामिलते हैं भारत में 1613 इस भी में अंग् तकी सूरत में और किस ने परनीसंदिया तो जहांगीर ने जहांगीर के पिता का नाम क्या था अकबर आप देखेंगे कि अकबर 1556 से राज करना सुरू किया 1605 तक 1605 से ले करके 1622 तक जहांगिर ने राज किया तो इसी ने परनीशन दिया जो कि एक बहुत बड़ी गल्थी थी और इसने टामस रो को परनीशन दिया था टामस रो को ये भी आपको याद रखना होगा आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि जिस एक साजक ने इस्ट इंडिया कंपनी को दिवानी परदान की वो कौन था तो ये था सा आलम देती है अब दिवानी का मतलब क्या है दिवानी का मतलब कि ये टेक्स असूले वाला जो काम था ये भी इस्ट इंडिया कमपनी को दे दिया गया था सा आलम देती है के द्वारा एक तरह से आप GST के जैसे समझ सकते हैं जो भी टेक्स था सभी अंग्रेज असूल रहे थे और उसमें से कुछ हिस्सा राजा को दिया जा रहा था अगला है कि बंगाल की फैक्टरियों में एक जो पुर्तगालियों दोरा इस्थापित की गई थी वो सहर कौन सा है यह हुगली हुगली है यह बंगाल का और एक दीप निर्मित भारत का सबसे बड़ा नगर कौन सा है मुंबई जो कि हम मुंबई को दीपो का सहर कहते हैं अगर आप मुंबई गये तो देखेंगे कि मतलब कितना उच मतलब की उबढ़ खाबढ़ है वहाँ पर तो यह दीपो का सहर है अगला है कि अठ्वानी सदी में लड़े गई युदों का सही का लानुकरम कौन सा है मतलब कि जो युद लड़े गए थे तो पहले अंबर युद फिर प्लासी का युद फिर बांडिवास का युद और बाद में बकसर का युद हुआ था आगे बढ़ते हैं तो पुर्तगालियों ने 1499 में गुवा पे कबजा किया था भारत में युरूपिय सक्ति के प्रवेस के संदर में उक्त कथन सही है या पे नहीं तो नहीं पुर्तगालियों ने 1499 में कबजा नहीं किया था आप देखेंगे कि 1498 में भले पुर्तगाली वासको डिगामा यहां पे आ गया था लेकिन यह लोग उसी समय कबजा नहीं कर पाया यह 500 में अपनी फैक्टरी लगा है और इन्हें कबजा करने में 10 से 12 साल लग गए थे तो 1499 वाली बात सही नहीं है तो चलिए यहां से आप से क्वेशन पूछ लेते हैं और क्योंकि जरूरी होता है कि आप अपना उत्तर भी हमें कमेंट करके बताते रहें तो भारत की खोज की गई थी पूर्तिगालियों के द्वारा जैसा कि यहां पे आप देख रहे हैं नाम था वासको डिगामा वासको डिगामा ने भारत की खोज की 1498 में आप हमें कमेंट करके बताईए आज का इस वीडियो का पहला कोश्चन होगा कि अमेरिका की खोज किसने की अमेरिका की खोज किसने की यह आपको कमेंट करके बताना होगा अगला एकिप ब्रेटिसों ने भारत में सूरत में अपनी पहली फेक्टर इस्थापित करने के उनुमती किस से प्राप्त कर रहे थी तो यह था जहांगीर और जहांगीर के बारे में अभी हमने बताया तो जहांगीर ने पर्मिसन दिया था इस्थ इंडिया कंपनी के लिए और पहले फेक्टर लगा गए थी सूरत में 1613 में कई बार लोग 1600 कहते हैं लेकिन यह गलत है 1600 में बस अंग्रेज आये थे इनको पर्मिसन मिली बाद में इनको फेक्टर लगाते लगाते 1613 हो गया था आगे बढ़ते हैं तो लंदन में इस्थ इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत में कौन बासा था तो यह था अकबर देखी यह क्वेशन थोड़ा सा गुमाऊ है और आप देखेंगे कि पहली नजर में आपको यह क्वेशन गलत लगेगा इसमें है कि बिटिश इस्थ इंडिया कंपनी के गठन के समय बारत में कौन बासा था तो यह था अकबर यहाँ पर पूशा गया है लंदन में कि मतलब कि लंदन में जब वो कंपनी बनी थी तो देखें ब्रिटिश इस्थ इंडिया कंपनी लंदन में बनी थी और यह जब अकबर इंडिया में राज कर रहा था मतलब कि 1556 से लेके 1605 के दोरान इसी दोरान बन गई थी अब इसी दोरान इस्थ इंडिया कंपनी के बनाने का कारण यह था कि वहाँ पर जो गवर्मेंट रूल कर रही थी ब्रिटिस बें मतलब कि लंदन में उसने एक कंपनी बनाई और इस कंपनी का काम यह था कि यह बस बैपार करें तो यह कंपनी वहाँ पर पहले बन गई और इस कंपनी ने अलग अलग देशों में जा करके अपनी जो एक साखा बनाना शुरू किया वहाँ के राजाओं से परमीशन ले करके जब यह कंपनी इंडिया में आई उस समय जो अकबर था यह मर चुगा था इसका बेटा राज कर रहा था नाम था जहांगीर और इस से परमीशन लिया गया जो कि पहले यह जो विलियम हॉकिंग आया था उसको परमीशन इसने नहीं दिया लेकिन जब सर टामस रो आया टामस रो तो इसको परमीशन दे दिया जहांगीर ने और यहाँ पे इस्ट इंडिया के कंपनी लग गई भारत में फ्रांसेसियों ने सबसे पहले अपना कार खाना कहां पे लगाया तो ये भी लगाया गया था सूरत में अब देखें यहां पर आप देख रहे हैं कि सूरत में या फिर कलिकट में सब कार खाना यहां पर ही क्यों लगाया जा रहा हैं समुद्र के किनारे तो इसका सबसे बड़ा कारण ये था कि उस समय जो जो इनको समान लाना था वो समुद्र के द्वारा ही लाना था तो अगर उस समुद्र के आस पास रहेगा तो वहाँ पे समान सिप्ट करने में असानी होती थी इसलिए आप देखेंगे कि जो पुर्तगाली थे वो कल जिसमें फ्रांसिसी हार गए और अंग्रेजों की सरोचता अस्थापीत हो गई ये था बांडिवास का युद्ध हुआ था 1760 में देखें अंग्रेजों और फ्रांसिस्यों के बीच कई युद्ध होने के कई कारण थे कभी-कभी तो ऐसा होता था कि कारण बाहर के देशों के होते थे जैसे कि ये दोनों कमपनी अमेरिका में रूल कर रही थी उस समय तो वहां पर अगर कोई मामला हुआ इन दोनों कमपनी में तो वहां का जगड़ा यहां पर उभर जाता था और यहां पर अंग्रेज हमेसा से पाउरफूल थे तो इस तरह कई बार युद हुआ और जो 1760 का यह दोआ जिस समय कि अमेरिका लगबग अजाद होने वाला था वहां पर फ्रांसीसियों की यहां पर बुरी तरह आर हुई और अंग्रेजों की सरचता बरकरार हो गई कई बार आप देखेंगे कि जो इनके बीच युद हुआ वो यहां के कारणों से भी हुआ था जैसे कि एक राजा है उसका एक बेटा है राजा का एक भाई है उसका एक बेटा है राजा की हो गई मृत्यू तो होता क्या था कि राजा की मृत्यू के बाद जो अंग्रेज थ तो तुम ही को बनना चाहिए, अंग्रेज इसको राजा बनाना था, अंग्रेज और ये इनको राजा बनाना चाहते थे, अब इसी राजा बनाने के चक्कर में ये आपस में इनको जगड़ा कर देते थे, आपने सुना होगा अंग्रेजों की ये जो नीती थी, जगड़ा करा ताके जो लोग थे उमर जाते थे वहाँ पर अंग्रेज अपना राज अस्थापित कर लेते थे तो कई बार यहाँ के लोकल मामलों में भी इंटरफेयर करने के कारड़ भी इनके बीच युद्ध हुआ तो आसा है कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो इसे जरूर कर दीजिए आपको लाइक करने का बटन वीडियो के नीचे मिल जाता है और आपके लाइक से ही पता चलता है कि आपको यह वीडियो कितने हथ तक पसंद आ रही है और आप हमें कमेंट करके भी जरूर बताईएगा कि आपको यह वीडियो कैसी लगी और क्या इसमें और भी सुधार किया जा सकता था और अगर किया जा सकता था तो क्या सुधार किया सकता था ये कमेंट करके बताईए अगला है कि अलबुकर्क ने गोवा को 1510 में किस से चेन लिया था तो ये थे बीजापुर के सुल्तान वीजापुर के जो सुल्टान थे मतलब जो यहां के राजा थे उनसे अलबु करक्ने चेन लिया 1510 में और 1512 में जो पुर्तगाली थे यहां पे अपना राज अस्थापित कर दिये पुर्तगाली इस्ट इंडिया कमपनी कब अस्थापित हुई जो पुर्टगाली East India Company तो ये 1498बे में ये अस्थापित हो गई लेकिन आपको द्यान रखना होगा ये इंडिया में नहीं है ये इंडिया में नहीं है कहीं नहीं लिखा गया है कि इंडिया में इंडिया में अस्थापित होई दी ये करीब 1500 के आसपास ये वहाँ पे अस्थापित हुई थी पुर्तगाल में British East India Company कब अस्थापित की गई तो ये हुई थी 1620 में कहाँ पे तो ये भी हुई थी लंदन में क्योंकि आप देखेंगे कि 1556 से लेके 1605 तक तो अकबर ही राज किया था तो अकबर ने परनीशन दिया नहीं और 1620 में ये अस्थापित की गई तो ये अस्थापित की गई थी लंदन में ही Dutch East India Company कब अस्थापित हुई थी ये हुई थी 1602 में तो इस तरह के छोटे छोटे क्वेस्चन है जो आपको परिच्छा में परिशान कर सकते हैं इसलिए जरूरी है कि इनके फैक्ट को अच्छे तरीके से जानिए अगला है कि भारत के समद्रिमार की खोज किसने की तो ये था वासको डिगामा आपने सुना होगा कि भारत की खोज किसके द्वारा की गई तो वासको डिगामा के द्वारा तो क्या मतलब कि भारत उससे पहले नहीं था तो ऐसा नहीं है भारत उससे पहले भी था और उससे पहले भी यहां पे राजा हुआ करते थे सब कुछ था बस क्या था कि बाहरी दुनिया से भारत का कनेक्ट कोई नहीं था बाहरी दुनिया से connect हुआ 1488 में खोजा गया वासको डिगामा के दोरा और ये समुदरी मार्ग था तो चलिए आप से दूसरा question पूछ लेते हैं और अगर आपने इस वीडियो को सुरुआ से अच्छे से देखा होगा तो आप हमें comment करके जरूर बता पाएंगे वासको डिगामा भारत के किस अस्थान पे आया सबसे पहले किस अस्थान पे आया था वासको डिगामा ये आपको comment करके बताना होगा comment box में कुछ ही लोग हैं जो मतलब गिने चुने लोग हैं जैसे कि हम देखते हैं कि वो लोग कमेंट करते हैं बाकी 4000-5000 लोगों में से कोई कमेंट नहीं करता है तो अगर आपको पता है तो कमेंट किया करिए अगला है कि तृतिय करनाटक यूद जो कि एंगलो फ्रेंच यूद भी काल आता है इसकी समाप्ति किस संदी से हुई तो ये हुई थी पेरिस के संदी से जब भी कोई यूद होता था तो उसके बाद एक संधी होती थी तो ये पेलिस की संधी थी जो किरत्तिय करनाटक यूद के बाद होई 17 माई 1998 को वासको डिगामा कलिकट में उत्रा तो उसका स्वागत किया गया था किसके द्वारा और आदूनेक बारत में हिंदो जरम में पहला शुदार अंदोलन किसके द्वारा किया गया तो ये किया गया था ब्रह्म समाज के द्वारा अब ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे तो ये थे राजा राम मोहन राय और अगर आपने सती प्रथा का नाम सुना हो सती प्रथा का तो इन्हे के कहने पर जो सती प्रथा थी उसको मतलब कि बैन किया गया था किसके दोरा बैन किया गया था ये कई बार पूछा गया है तो बिलियम बैन्टिक के दोरा इसे बैन किया गया था किसके दोरा बिलियम बैन्टिक के दोरा अगला है कि ब्रह्म समाज का उद्धेश क्या है 1839 जो भी आप सनोगा नजदिक में आप त्रिक कर देंगे मतलब 1839 ही है और इसी समय ठगों पर भी रोक लगाई गई थी क्योंकि उस समय ठग बहुत बढ़ गए थे तो ये प्रयास किया गया था राजा राम मोहन राय के द्वारा एक क्वेस्चन पूछा जाता है हिनसे कि भारत में पुनर जागरण के जनक कां थे पुनर जागरण के जनक तो पुनर जागरण के जनक थे राजा राम मोहन राय आगे बढ़ते हैं तो ये उरोपियनों में से कौन सोतंत् harmful भारत में बैपारी के रूप में और सबसे अंत में आये मतलब कि कौन सबसे अंत में आया बैपारी के रूप में तो ये थे फ्रांसी सी भारत का बात साथ उस समय कौन था जब ब्रिटेस की इस्ट इंडिया कमपनिया स्थापना हुई तो ये था अकबर क्योंकि 1600 में हुई के जड़ां ग्वा तो गौवा अजाद हुआ कमेंट करल करके बताइये 1961 में तो चलिए यहाँ से आप से तीसरा कोईसं पूछ लेते हैं जो की बहुत ही असान है तो गौवा की कैपिटल कहां है राजधानी कहां है ये आपको कमेंट करके बताना होगा और अगर आपको पता हो तो आप गोवा के मौजूदा सीम का नाम भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं आगे बढ़ते हैं तुनिशनी सदी में जोतिवा फूले के सत्य सोधक समाज ने क्या प्रयास किया था तो देखे जोतिवा फूले थी इन्होंने सत्य सोधक समाज बनाया था और इन्होंने क्या किया कि जो भी मतलब की नीची जाती के लोग थे उनकी रच्छा के लिए बहुत काम किये ब्रामडो और अवसरवादी धर्म गंतों से पुर्तिगालियों ने भारत में सवरपस्थम कहां पे फैक्टरी लगाई तो इन्होंने लगा था कलिकट में कब पंदरह सो में सत्रह सो सत्रह में कौन से मुगल समराट ने अंग्रेज जो को इस्ट इंडिया कंपनी को भारत में बैबार करने पर बिसेसा अजिकार प्रदान करने का फरमान जारी कर दिया तो ये था फारुक सियार जो कि इनकी बहुत बड़ी गलती थी बाद में इनको मतलब कि इतना कम पैसा अंग्रेज देने लगे कि इनको अपना गुजारा करना मुस्किल होने लगा अगला है कि अलिगड में इस्तीत मुहमद एंगलो ओरियंटल कालेज के स्थापना किसके द्वारा की गई थी तो ये थे सर सेयद अहमत खान ट्रेक कर लेजिएगा ये क्वेशन मतलब बहुत बार पूछा जा चुका है आरे समाज किसके बिरुद्ध है तो आरे समाज कि ये धार्मिक अनुष्ठान और मुर्ति पूजा के बिरुद्ध है लेकिन आप देखेंगे कि आज का आरे समाज में कुछ परिवर्तन हो गया है यहाँ पर मुर्ति पूजा चलती है आरे समाज के संस्तापक थे दयानंद स्वरसोती 1875 में और इनकी टैग लाइन थी मतलब कि अब टैग लाइन ही बोल सकते हैं क्योंकि आज कल तो इसे हम टैग लाइन ही बोलते हैं तो यह था बेदो की ओर लॉड चलो बेदो की ओर लॉड चलो गो बैक टू बेदास यह इनकी टैग लाइन थी यूआ बंगाल आंदोलन मतलब कि यंग बंगाल मॉमेंट के निता कौन थे तो ये थे हेनरी, विवियन, डेरोजियो थियो सोस्पिकल सोसाइटी ने भारत में कभ और अपना मुक्य कारेयले को अस्थापित किया तो ये किया था आठालास सु बैयासी में 1882 में 1882 से एक question पूछा जाता है भारत में continue जन संख्या की मतलब की continue जन संख्या इसी समय से गढ़ना होनी शुरू हो गई थी हलाकि सबसे पहले 1881 में एक बाद जन गढ़ना की गई थी लेकिन ये इसका data नहीं रखा गया 1882 से हमें साम जन गढ़ना कर रहे हैं लगतार 10 सालों पे और अभी पिछली जन गढ़ना होई थी 2011 में होई थी जिसके उनसार बारत की जन संख्या 121 करोड थी अब अगली जन गढ़ना 2021 में होगी अब देखना होगा कि इस समय हमारी जन संख्या क्या हो जाती है वैसे यह 140 के आसपास तक पहुँच जाएगी बड़े ही असानी से और आपको बताते हैं कि इस 2021 में OBC जो वर गया है इसको अलग से काउंट किया जाएगा यह आपके लिए करेंट का एक क्वेस्चन है आगे बढ़ते हैं तो किसी समय मने किस समय मात्मा गादी के सहयोगी रह चुके पर उनसे अलग होकर एक आमूल परिवर्तनवादी आंदोलन का नाम दिया नाम था आत्म सम्मान आंदोलन इसको चलाने वाले कौन थे मतलब कभी यह मात्मा गादी के सहयोगी थे लेकिन बाद में उनसे अलग हो गए उन्होंने एक अंधोलन चलाया आत्मसम्मान अंधोलन सीधा सीधा आपसे question पूछा जाएगा कि आत्मसम्मान अंधोलन किसने चलाया था तो यह थे रामा स्वामी नायकर रामा स्वामी नायकर ने चलाया था आत्नसम्मान अंदोलन 1829 में सतिपर्था का उनमुलन किसके द्वारा किया गया था तो लाड बिलियम बैटिक के द्वारा हमने आपको यही एर बताया है अभी आगे दो पेज पहले स्वामी विभेकानंद का मूल नाम क्या था तो इनका मूल नाम था नरेंद्र नात कोलकत्ता में उसमें कलकत्ता था इजरे लिए हमने कलकत्ता बोल दिया तो स्वामी विभेकानंद के गुरू का नाम भी आपसे पूछा जाता है रामद कृष्ण नाम था उनका और उन्हीं के नाम पे उन्होंने रामद कृष्ण मीषण स्थापना किया 12 जनौरी को हर साल इन्हीं के नाम पे हम national youth day मनाते हैं स्वामी विवेका नंद के नाम पे ये क्वेस्टन आप से कई बार पूछा गया है, National Youth Day, तो आप हमें कमेंट करके बताइए, आज के लिए चोथा क्वेस्टन होगा, International Youth Day कब मनाते हैं, International Youth Day कब मनाते हैं, Youth Day, आपने देखा कि National Youth Day मनाया जाता है बारत जनौरी को, स्वामी वि गुगल करके कमेंट करके बताइए उससे क्या होगा कि अगर आप किसी चीज को खोचते हैं तो वो ज्यादा दिनों तक आपके दिमाग में याद रहाता है आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि बिटेन के साथ बेसीन की संदी किस पेसवाने की थी तो ये बाजी राव सेकेंड के द्वारा किया गया था देखे कνई बार होता क्या है कि लोग वीडियो के नीचे कमेंट नहीं करते हैं जैसा कि अभी तक 4 Question पूछ लिया है तो उनको ये लगता है कि इस कमेंट करने का कोई फायदा नहीं है तो देखिए आप कमेंट नहीं करेंगे लाइक नहीं करेंगे उससे पता नहीं चलता है कि कितना इंट्रेस्ट है आपका इस वीडियो में और हम आगे की सीरीज के लिए क्या करें फिलाल आपको बता दें कि इसके कम साथ पार्ट मतलब कि यह उन 60 पार्ट है तो लगबग 60 पार्ट और स्पीडी के लगबग 40 पार्ट कुल मिला के 100 के करीब पार्ट इस तरह की वीडियो जो वन लाइनर है अपलोड हो चुकी है आपको जाना होगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्टन में या फिर प्ले लिस्ट में जाकर भी आप उन्हें देख सकते हैं East India Company के नितितों में Robert Clive का उत्राधिकारी कौन था तो यह था Warren Hastings ये रावर्ट कलाईब का उतराजिकारी था जब रावर्ट कलाईब रिटायर होके चला गया तब वारेन हैस्टिंग्स को इस्ट इंडिया कमपनी का हैड बनाया गया किसे भारत में पुर्टिगाली समराज का वास्तिविक संस्थापक कहा जाता है तो ये था अलफांसो डी अलबुकर और ये जो बीजापूर के राजा थे उनसे इसने गुवा को जीत लिया था पंदरसो दस में ये गुवा मतलब गुलाम रहा उननिस सो एक सट तक पुर्टिगाली उपनिवेश का प्रथम गवर्नर भारत में कौन था तो ये था फ्रांसिको डी अलमोडा सिचक दिवस कब मनाया जाता है तो यहाँ पे सिचक दिवस मनाया जाता है हर साल 5 सितंबर को सरोपली राजा कृष्णन के जर्म दिवस पे जो हमारे पहले प्राश्पति थे उनके जर्म दिवस पे मनाया जाता है सिचक दिवस हर साल 5 सितंबर को यहाँ पे राश्टिय दिवस लिखा गया है इसका मतलब कि यह राश्टिय राश्टिय दिवस है राश्टिय सिचक दिवस है तो राश्टिय सिचक दिवस मनाया जाता है 5 सितंबर को अगर यही पर आप से पूश ले कि अंतराष्टिय सिचक दिवस कब मना जाता ह। तो अंतराष्टिय सिचक दिवस मना जाता है 5 अक्टूबर को। तो ये कुछ canfuse करने वाले सवाल हैं जो आपको याद रखना चाहिए जिनको। अगला है कि खेल दिवस कब मनाया जाता है तो खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त को मेजर ध्यान चंद के जरम दिवस पे इसी तरह कई और प्रशन हैं जो कि दिवस वाले हैं और बार बार हो आपके परिच्छा में पूछे गए हैं जैसे कि राष्टिय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है राष्टिय विज्ञान दिवस यह सारे कोईशन जो हम आपको एक्ट्रा बता रहा हैं पीडियेफ में नहीं मिलेगा तो इसलिए जरूरी है कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए राष्टिय विज्ञान दिवस म फिर वानिकी हम बोलते हैं, तो यह मना जाता है हर साल 21 मार्च को, जल दिवस का मना जाता है, यह भी विस्वो में है, जल दिवस 22 मार्च को, प्रत्वी दिवस 22 अप्रैल को, तो इस तरह यह जो सारे question है, यह कई बार पूछे जा चुके हैं, हालाकि यह सभी नहीं है, इसके एक 23 वीडियो इस पर अल्रड़ी अप्लोड कर दिया है अगर आपने देखा होगा तो आपको उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो चली आगे बढ़ते हैं उससे पहले आपसे question पूछ लेते हैं दिवस से आप हमें comment करके बताईए कि 200 जनसंख्या दिवस कम मनाया जाता है या आज के लिए आपका पहला question होगा 200 जनसंख्या दिवस कम मनाया जाता है जनसंख्या दिवस कम मनाया जाता है या आपको हमें comment करके बताना है comment box में अगला है किसके जनम दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाते हैं तो यह हैं मेजर ध्यान चन कम मनाते हैं तो 29 अगस्त को इनको हांकी का जादूगर भी कहा जाता था हांकी का जादूगर और हांकी का जादूगर क्योंकि यह हांकी बहुत अच्छे खेलते थे यह भारत से थे अगला है कि 20 सो पर यावड दिवस कब मना जाता है यह मना जाता है हर साल 5 जून को आगे बढ़ते हैं तो अगला कोश्चन है कि चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले ब्यक्ति कौन थे तो यह थे नील आर्म स्ट्रंग और यह 1979 में चंद्रमा पर गए थे डेट था 20 जुलाई और यह किस के द्वारा भेजे गए थे मतलब कि किस देश के द्वारा यह भी कई बार पूछा गया है तो ये भेजे गए थे NASA के द्वारा नासा क्या है तो यह अमेरिका की Antrish Agency है तो इंडिया की Antrish Agency क्या नाम है क्या आपको पता है तो इंडिया की Antrish Agency का नाम है Spro India अभी इंडिया भी अपने लोगों को भेजने वाला है हला कि ये जो पहले भारती इंडिया के मतलब की इसरो दोरा नहीं भेजे गए तो अब इसरो भी कुछ लोगों को भेजेगा 2022 में और उसका नाम दिया गया है मिसन-गगनियान आगे बढ़ते हैं तो प्रथम भारती उपग्रा का नाम बताईए और इसे कब भेजा गया था तो पहला भारती उपग्रा आरेबट था इसे भेजा गया था 1975 में रूस से रूस के द्वारा दरसल जो हमारा इसरो है इसकी अस्थापना लगबग 1979 के आसपास हुई और उस समय हम इतने पावरफुल नहीं थे कि हम अपना अंतरी सटल भेज सके तो ये रूस के द्वारा भेजा गया था लेकिन आपको नाम याद रखना है नाम था आरेबट और ये भेजा गया था 1975 में तो अगला कोश्चन है कि स्वयुक्तराश शंग के बर्तमान महास्चीव कौन है तो ये बान की मून नहीं है ये रेटायर हो चुके हैं इस समय है एंटोनियो गुटरेस एंटोनियो एंटोनियो गुटरेस है इस बार बढ़ते हैं आगे आगे है सौर सेलों के जिस समय को एक नेशित पैटर्न के साथ जोड़ दिया जाता है उससे हम क्या कहते हैं तो इससे हम कहते हैं सौर सेल पैनल मतलब कि जो सौलर पैनल होता है उसमें क्या होता है तो उसमें छोटे-छोटे सौलरों को मतलब कि जो सौर स या फिर पैनल होता है, यह करता क्या है तो यह करता है, जो सुरी की उद्जा है, सौर उद्जा को, बिद्यूत उर्जा में कन्वर्ट करता है। 100 उड़्या को बिद्ध उड़्या में इस सिमेंट कारा सायनिक सहयोजन क्या है मतलब की हूं सिमेंट यूच करते हैं उस वो किस्स में बना होता है तो यह छूमा पत्थर लेगून इसे बोला जाता है आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि बिश्व की सबसे लंबी और गहरी रेल सुरंग गोसाड बेस सुरंग ये किस देश में है तो आप इसे तो छोड़ दीजिए यहाँ आप क्यों लिए बताईए कि गोसाड बेस सुरंग किस देश में है तो यह है स्विटर्स लैंड में अगला है कि भाखडा नांगल प्रयोजना कौन सी नदी पर है तो यह है सत्जल में और सिंग मोएड कोहें ये किसका भाग है तो यह है बढ़ियात का भाग है तो अगला कोश्चन है कि निती आयोग ने बित्य वर्स 2017-18 की सुरुवात में जो पांच वर्स की योजना बनती थी उससे अब किसमें बदलने की योजना बनाए तो इसे अब कर दिया गया 15 वर्स का वीजन डाकुमेंट तो देखिए यह जो निती आयोग आप देख रहे हैं इसको हम पहले योजना आयोग के नाम से जानते थे योजना आयोग और यह योजना आयोग शुरुवात से भारत में काम कर रही थी जब से भारत लगबग अजाद हुआ और इसके बाद इस योजना आयोग को एक जनौरी 2015 को नाम बदल करके इससे कर दिया गया नीती आयोग हाला कि क्यों नामी नहीं बदला गया है इसके काम में भी फरक है योजना आयोग का काम था योजना बनाना गौर्मेंट आफ इंडिया के लिए लेकिन नीती आयोग गौर्मेंट आफ इंडिया को सला देती है तो यहाँ पर जो 5 साल के लिए 5 वर्षी योजना चल रही थी इस आगे बढ़ते हैं तो भारती नाग रिक्ता किसके द्वारा दी जाती है भारती नाग रिक्ता दी जाती है होम मिनिस्टरी के द्वारा ग्री मंतरी के द्वारा दी जाती है भारती नाग रिक्ता और देखे ग्री मंतरी के द्वारा ही क्यों क्योंकि सबसे ज़्यादा पाउरफूल मंतराले माना जाता है बारत सरकार में और यहाँ पर भारती नाग इसके कुछ रूल्स हैं क्योंकि आपको 7 सल यहां रहना होगा इसके अलवा या तो आपके पिता या माता इस तरह कई ठे रूल्स है इसके लेकिन इसमें कई विशेस प्रावधान में छूट मिलता है अग्री मंत्राले के द्वारा आगे बढ़ें तो करो या मरो का नारा किस दिया था तो यह नारा वाले कोईशन भी पूछे जाते हैं तो यह दिया गया था महात्मा गांदी के द्वारा आखिर महात्मा गांदी तो हमेशा अहिंसा का पाट पड़ाते थे लेकिन यहां पर उन्होंने करो या मरो का नारा कप दिया तो इन्होंने दिया था 1922 में भा दिल्ली चलो का नारा भी नेता जी सुवाजचंद्र बोश के द्वारा दिया गया था बेदो की ओर लौट चलो ये कतन है दयानंद सरस्वती का इन्होंने 1875 में आरे समाज के अस्थापना की और इनका कतन था बेदो की ओर लौट चलो आगे बढ़ते हैं तो इनकलाब जिन्दाबाद का नारा किस ने दिया था तो ये कहा गया था भगत सिंग के द्वारा तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आजादी दूँगा ये भी कहा गया था निता जी सुवाजचंद्र बोश के द्वारा अराम हराम है ये कहा गया जै किसान का नारा किसने दिया तो यह दिया गया था लाल बहादूर सास्त्री के द्वारा लेकिन यहाँ पर देखिए जै जवान जै किसान और जै बिग्यान यहाँ पर अगर हम जोड़ दें तो ये नारा किस ने दिया था तो ये नारा दिया गया था अटल भिहारी वाजपेई के द्वारा जो की फार्मर पीम है जिनका भी देथ हो जुका है आगे बढ़ते हैं तो मारो फिरंगियों को ये नारा किस ने दिया था तो ये मंगल पांडे के द्वारा देखिए जो सारे नारे हैं ये कई बार आपके परिच्छा में पूंचे जा चुके हैं, इसलिए यहां पर कभर किया जा रहा हैं, तो आप एक बार देख लेंगे तो आपको सारे याद हो जाएंगे, वैसे तो अधिक तर लोगों को ये सभी कुछ यादी होगा, भारत का ने भाग मतलब की 1100 से ले करके, 1100 से ले के 1500 के बीच में, मतलब की जब तक मुगल आए और जब से मुगल मतलब की पहले मुस्लिम सासक आना सुरू है तब से, इसके दोरान मतलब की जो सबसे ज़्यादा एरिया पर कोई राज किया तो वो था लाओ दिन खिल जी और समुदर तो इस तरह जो समुदर गुपता है इसको भारत का नेपोलियन कहने का कारड़ ये है कि इसने भारत के इसके जो घोड़े थे ये तीनो समुदर के पानी पिये थे तीनो समुदर का मतलब की बेया बंगाल है अरेबियन सी है तो इस तरह ये सब का पानी पिये थे ये पूरे लगवा भारत के बड़े हिस्से में इसका राज था तो आसा है कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दीजिए अगला है कि सतीप्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास कि समा सुधारक करा मतलब कि सतीप्रथा को खतम करने में तो ये सबसे द्वारा ये राजाराम मोहन राय थे और ये 1829 की बात है और देखिए जो सतीपर्था थी इसमें क्या होता था कि अगर किसी भी औरत के पती की मृत्ती हो जाती है तो उस पती के चिता पर जो औरत है उसको भी जलके मरना होता था तो यह थी सतीपर्था जो की ब्यापक रूप से समाज में फैली हुई थी और इसका अंत कराने के लिए सबसे ज़्यादा प्रयास किया राजाराम मोहन राय ने हाला कि इकलावते बेक्ति ये नहीं थे इनके अलावा भी लोग थे लेकिन सबसे ज़्यादा प्रयास कराया गया राजाराम मोहन राय के द्वारा और इन्होंने प्रयास किया लाड बिलियम बैटिक के साथ जो लाड बिलियम बैटिक था ये भी आप से कभी कभी पूछा गया है बिलियम बैटिक के साथ और बिलियम बैटिक ने इन्हीं के कहने पर सतिप्रथा को अंत किया अलागी इनके कहने पर ठगु का भी सुधार किया गया लाड बिलियम बैटिक के द्वारा है तो आप ये दोनों नाम याद रखिए राजा राम मोहन राय और लाड बिलियम बैटिक का राम क्रिष्ण मिष्ण के अस्थापना किसने की तो ये किया गया था स्वामी बिबेका नंद के द्वारा अठारो सो संतानबे में अठारो सो संतानबे में राम क्रिष्ण मिष्ण के अस्थापना की गई क्योंकि जो स्वामी बिवेका मनते इनके गुरु का नाम था रामक्रिष्ण कहां पर की गई है तो यह की गई कुरकत्ता में आगे बढ़ते हैं तो महत्मा गादी का जन्म दिवस किस्तिति को मना जाता है तो यह होता है 2 अक्टूबर को 2 अक्टूबर 1879 को इनका जन्म होगा था तो 2 अक्टूबर को एक और महान बिवस मनाते हैं आप उनका नाम हमें कमेंट करके बताइए और यह आज के लिए आपका दूसरा कोइस्चन होगा महत्मा गादी का जन्म दिवस 2 अक्टूबर को मनाया जाता है इसके साथ 2 अक्टूबर को एक और महानस्ती के जनम दिवस मनाया जाता है आप कमेंट करके बताइए उस महानस्ती का नाम क्या है आगे बढ़ते हैं तो महात्मा गादी का पूरा नाम क्या था तो इनका नाम था मोहंदास करमचन गादी मोहंदास इनका नाम था करमचन गादी इनके पिता का नाम था तो ये गुजरात से थे और गुजरात में एक प्रथा है कि जब भी पूरा नाम पूछा जाए तो पिता के नाम के साथ एड़ गिया जाता है तो इस तरह इनका नाम हो गया मोहंदास करमचन गादे तो कई बार पूछा गया है कि इनके माता का क्या नाम था तो इनके माता का नाम था पुतली भाई पुतली भाई पिता का नाम अभी आपने देख लिया करमचन गादे माता का नाम पुतली भाई तो पत्नी का क्या नाम था ये था कस्तूर्बा गादे कस तूर्बा कस तूर्बा कहा दी था तो आगे बढ़ते हैं तो अगला कोश्चन है कि गाधी जी को महात्मा की उपादी किस ने दी तो ये उपादी दी गई थी रबिंद नाठ टैगोर के द्वारा और देखिए इस तरह कि कई उपादिया हैं जिन से प्रश्ण पूछे जा गये हैं जैसे की दादा भाई नोरो जी को क्या काते हैं इनको कहते हैं Grand Old Man of India, Grand Old Man of India इंडिया इसी तरह रबिनाः टैगूर को तो रबिनाः टैगूर अभी आपने देखा इनको कहा जाता था अभी सुकभी या फिर इन्ने गुर्देव भी कहा जाता था इन्हें अंग्रेजोंने नायट हूड की उपादी दीती जिसे इन्होंने चोड़ दिया और भगत सिंग को क्या कहा जाता था भगत सिंग तो सहीद ए आजम सहीद ए आजम यहाँ पर हम आपको सभी नहीं बताएंगे कुछ बता देते हैं जो कि बार बार पूछे गए हैं और सरोजनी नाइडू को क्या कहा जाता था सरोजनी नाइडू को तो इन्हें कहा जाता था भारत कोकिला भारत कोकिला सुभाष चंद्रबोश को सुभाष चंद्रबोश को कहा जाता था नेता जी इसके अलावा देखे दो कोईशन है जो की कन्फ्यूजिंग है चितरंजन्दास को कहा जाता था देश बंदू देश बंदू चितरंजन्दास लेकिन अगर यहीं पे आपसे दे दे देश रत्न देश रत्न किसको कहा गया है देश रत्न तो यह थे डाक्टर राजेंदर प्रसाद जो कि हमारे पहले राश्टपती भी बने और इसके अलावा जो रेश बंदू कहा जाता था बंगबंदू कहा जाता था दा सेख अबदूल्लाको तो इसतरा कैई questions पूचे जाता है जब ये अपने राजा रामोहन राए को देखा तो उनको बारतीय पूनर जागण का जनक भी कहा जाता है बल्लबाई पर्टेल को लवपुरुस कहा जाता है और जो बापू के पांचवे पुत्र हैं ये कहा जाता है जमनालाल बजाज को सुनिल कवासकर को लेटिल माश्टर कहा जाता है मेजर ध्यान चंद को हांकी के जादुगर कहा जाता है इसके अलावा चन सेखल को यूवा तुर्क भी कहा जाता है पीटी उसा को उडण परी कहा जाता है और अनुगरह नरायन सिंग को बिहार विभूती के नाम से जानते हैं बलेक गादी के नाम से जानते हैं मार्टिन, लूथर, किंग, जुनिर को और इसके साथ साथ जो सेख अब्दुल्ला थे हैं उनको सेरे कजमीर भी कहा गया है तो इस तरह कई प्रशनाप के परिच्छा में बनते हैं अगला है कि माई एक्सपरिमेंट वीट तूथ सत्य के साथ मेरा प्रियोग ये पुष्टक के लेखा कौन है तो ये लिखी गई थी महात्मा गादी के द्वारा भारत का सरोच नागरिक समान कौन सा होता है तो ये है भारत रत्न अगर सरोच नागरिक समान पूछे तब ही ये भारत रत्न होगा मतलब कि ये हमेसा एक सैनिक को दिया जायेगा जो कि सबसे बढ़ा अवार्ड है जो कि यूध काल के समय दिया जाता है अधिक महत GPS में और ये मतलब कि एक सैनिक को ही मिलेगा कभी ये किसी दरखतो यए की नागरी को नहीं दिया dent है 2019 में तीन लोगों को भारत रत्न मिला है भारत रत्न मिला है तो ये ख़एं पहले प्रड़ाव मुखरजी जो कि हमारे पुरुव राश्पती है इसके अलावा भुपेन हजारी का भुपेन हजारी का जो कि असम से आते थे और तीसरे बेक्ती कौन है आप हमें कमेंट करके बताईए 2019 में तीन लोगों को भारत रत्न दिया गया दो लोगों के नाम हमने आपको बता दिया है तीसरे कौन थे आपको कमेंट करके बताना होगा फिल्म के छेटर में दिया जाने वाला सरोच भारती पुरुसकार कौन सा है तो यह है दादा साहब फाल के पुरुसकार और वहाँ पे एक दादा साहब थे उन्हीं के नाम पे यह वार्ड दिया जाता है सबसे पहले अगर पूछा जाए किसी महिला को तो यह रानी देवी रानी थी, उनको सबसे पहले वार्ड मिला था, भारत का सरोच बीरता प्रतक का नाम बताईए, तो अभी हमने आपको बताया परमबिरचक्र, और इस तरह कई है, जैसे की बीरचक्र है, बीरता चक्र है, तो इस तरह जो आपसे कई बार बस यही पूछा गया है, सरोच अचे के बारे में, सबसे उच्चे के about हैं तो यह है परमभिर चक्र भरती का रहा जाता है तो यह कहा जाता है काली दास को कमप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है तो यह है चार्पस बैबेच कमप्यूटर की खूच कब हुई विव तो 1946 में लेकिन ये आम लोगों के लिए उप्लब धुआ 1960 में मतलब की कम्प्यूटर के समय में महान क्रांतियाई 1960 में कम्प्यूटर से कई परशन पूछे जाते हैं जैसे की CPU इसका फूल पारम तो इसे हम कम्प्यूटर का दिमाग करते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इसका फूल पारम है इसके साथ पूछा जाता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और इस तरह की कई वीडियो हमने अल्रेडी अप्लोड किया है आप उन्हें जाके देख सकते हैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जा चु अलाकि इस भटवारा होने के बाद अपके बोल रूसी कहा जाता है आगे बढ़ते हैं तो अंतराष्टिय महिला दिवस किस तिति को मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है हर साल आठ मार्च को महिला ससकती करड़ के लिए हर साल आठ मार्च को मनाया जाता है अंतराष्टिय म तो यही खास करकर आपके परिच्छा में पूँचे जाते हैं। तो आपको रात में मतलब एकदम नहीं दिखेगा, हला कि जो भी आम लोग होते हैं उनको रात में थोड़ा बहुत दिखता है, बेरी बेरी भी है, इसकरवी में आपके जो इसकीन है वो फटने लगती है, तो ये जो खटे फल है उसमें पाया जाता है, रिकेट्स में ये बच दूरंड कप का संबंद किस खेल से है, तो दूरंड कप दिया जाता है, फुटबाल में, और दिलिप ट्राफिक किस खेल में दिया जाता है, ये आपके लिए चौसा क्वेश्चन होगा, दिलिप ट्राफिक किस खेल में दिया जाता है, ये आप हमें कमेंट करके बताएंग आगे बढ़ते हैं तो भारत का सबसे बड़ा बाध कौन सा है तो यह हीरा कुंड बाध संबिधान की आठवी अनुसुची में कितनी भारती भासाओं को रखा गया था चीन की मुद्रा कौन है तो यह है यूयान या पिरी से आप रेन मिग भी भी बोल सकते हैं रेन मिग जो अपडेटेड नाम है इनका तो आगे बढ़ते हैं भारत की मुद्रा है रुपिया आगे बढ़ते हैं तो पत्रीले रिगिस्तानों में एक दिसा में लगतार चलने वाली हवाई क्या बनाती है तो इसे हम करते हैं यारडांग मतलब कि जो रिगिस्तान होता है वहाँ पे हवाई हमेसर लगबट एक ही दिसा में चलती है कुछ दिनों तक पूरा आप कुछ दिनों तक पच्छीन इस फैनो मैनो मीटर द्वारा दिये गए बिकल्पों में से किस से रक्त दाप को मापा जाता है तो जो इस फैनो मैनो मीटर होता है यह धमनियों के बलड प्रेसर को मापता है एक्स केड़ों के उस सर्जन का प्रतिकूल प्रभाव क्या है तो यह प्रकास बैदुत प्रभाव पे काम करता है यहाँ पे पूछा गया है WI Max का फूल फारं तो वर्डवाइड इंटर प्रेविलेट फार माइक्रोवेव एक्सेस यहाँ पे आप देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं तो भारत निम्न में से किस देश में चार बहार बंदरगा बना रहा है तो यह बना रहा है भारत इडान में और इस तरह की एक विदेश नेती है कि विदेश में एक बंदरगा को लेकर एक एरपोर्ट को लेकर विदेश सरकार काम करें तो यह विदेश ने कर क्या है तो ये एक जिमनास्टिक है और इन्होंने पहली बार भाग लिया था रियो ओलम्पिक में अगला ओलम्पिक कब होने वाला है तो अगला ओलम्पिक होगा 2020 में कहां होगा जापान में आगे बढ़ते हैं तो इन्डोनेसिया के उस बिनास्कारी ज्वाला मुखी का क्या नाम था जो की 2016 मई में फिर से बिस्पोर्ट हुआ तो इसका नाम था माउंट सिंगा बुंग माउंट सिंगा बुंग उसका नाम था कहां पे तो ये था इन्डोनेसिया में आगे बढ़ते ह और ये अब्दुल कलाम को मतलब की उनको रिस्पेक्ट देने के लिए इसका नाम बदल के रखा गया मोहन जोदरो में सबसे बड़ी इमारत कौन सी है जो की मोहन जोदरो से हमें मिली है खुदाई से तो ये है ग्रेट गेनरी मतलब की वहाँ पर अनाज रखने का जो एक घर मिला है वो मिला है कि उसे हम ग्रेट गेनरी करते हैं सुचना के रूप से धूर संबेदी डाटा दर्साने का एक समाने फार्म किस रूप में होता है तो यह होता है मांचितर के रूप में जो एक बिसेक मांचितर कहा जाता है इसी सदी के महांतम पार्सी समाज सुधारक थे देखे समाज सुधारक वाले क्वेसेंप गई कही बार पूछे गए हैं जैसे कि इसमें राजा राम मोहन राय का भी नाम आता है तो यहाँ पर पार्सी समाज सुधारख थे बहराम जी M. मलाबारी बहराम जी M. मलाबारी नाम था 19 सदी के महान पारती समासुधारक का नाम इसी तरह जो राजा राम मोहन राए थे इनसे कई क्वेशन पूछे जाते हैं जैसे कि राजा राम मोहन राए को भारत का पुनर जागरड कहा जाता है इसके अलामा समासुधार में इन्होंने कई काम किया जैसे कि सबसे बड़ा काम इनका था 1829 में सती पर्था को बैन कराना इसके साथ और भी इन्होंने कई काम किया जैसे उसमें जो जो डापू थे वो जादे एक्टिव हो गए थे तो उन पे करवाई करवानने का काम इन्ही को मिला था और इसके अलवा ये सती पर्था इन्होंने जो बैन करवाया इन्ही के कहने पर लाड बिलियम बैटिक ने बैन किया था लाड बिलियम बैटिक ने तो ये क्वेस्टन कई बार पूछा गया है भारत का प्रथम आधुनिक ब्यक्ति माना जाता है किसको मतलब वही पुनर जागरर तो यह थे राजा राम मोहन राय इनसे एक क्वेस्चन पक्का पूछा जाएगा 1839 में सत्य प्रथा को बैन कराये थे और उसे में गवर्नर जनरल कौन था? तो लाड बिलियम बैंटिक यहां पर हम लिख देते हैं लाड बिलियम बैंटिक था गवर्नर जनरल अगला है कि भारत के भारत के राश्ट्पतियों में से कौन ट्रेड यूनियन अंधूलन से स Duty रहा तो यह हैं बीबी गिरी, जो भी भारत के राश्पती हुए हैं, और राश्पती बनने के लिए कम से कम कितनी साल उम्र होनी चाहिए, 35 साल, राजपाल बनने के लिए कितना होना चाहिए, गवर्नर, तो गवर्नर के लिए भी 35 साल, राज सभा के लिए कितनी होनी चाहिए, 30 साल, लोक सभ गया गया 21 साल से 18 साल ये किया गया था 1989 में कौन सा संभिधान संसुदन किया गया एक 68 तो ये क्वेशन कई क्वेशन हो जाते हैं यहां पर अगला है कि बार्दोली सत्यागरफ जो कि 1928 में हुआ इसका नितित तो कृष्णे किया तो ये किया गया था बल्लब भाई पटेल के बार्दोली के सत्यागरा में जो बार्दोली की महिला है थी उन्होंने इसी सत्यागरा के दोरान इनको सर्दार कहा और तब ही से इनको सर्दार कहा जाने लगा तो इस तरह जो उप नाम या फिर जो जैसे उनको नाम बाद में मिलता है इस तरह क्वेशन कई बार पूछे ग क्वेस्चन है कि गुरुदेव किसको कहा जाता है या फिर एक और दे देते हैं ताकि आपको आसान हो जाए या फिर बिस्व कभी गुर्देव या बिसो कभी किस ब्यक्ति का उपनाम है भारत के महाम ब्यक्ति थे ये तो आपको बताना है गुर्देव या फिर बिसो कभी किस ब्यक्ति के उपनाम है या फिर किस ब्यक्ति के आगे लगाय जाते हैं अगला है कि राधा स्वामी सत्संग के संच्थापक कौन थे राधा स्वामी सत्संग आज भी चलता है इसका मतलब कि अगर किंदर देखेंगे तो मुंबई में जादे है तो इसके संच्थापक थे सिव दैल साहब फार्सी सप्ताहिक, मतलब जो फार्सी भासा में था, नाम था मिरात उल अकबार को प्रकासित करने वाले कौन थे तो यह थे राजा राम मोहन राय और जब भी राजा राम मोहन राय का नाम आएगा आप सतिप्रता को मत भूलिएगा सतीपर्था 1839 में हुआ था लाड विलियम बैटिक ने सतीपर्था को बेंड किया था अगला है कि बाल विवापर्था को नियंतित करने है तू 1872 में सिविल मैरिज एक्ट लाया गया था और इसमें लड़कियों की नियुंतम उम्र सीमा क्या रखी गई थी तो ये रखी गई थी 14 साल देखिए होता क्या था कि 1839 इस समय सतीपर्था को बेंड किया गया तो इस समय केवल यही एक बुराई नहीं थी समाज में इसके अलावा जिसे बाल विवा हो जाता था तो लाड विलियम बैटिक ने सतीपर्था को बेंड कर दिया तो इसके लिए एक एक्ट लाया गया नाम था सिविल मैरिज एक्ट कब लाया गया? 1872 में और उसमें ये फिक्स किया गया कि जैसे लड़कियों की निवनतम उम्र 14 साल हो सकती है अगर इसे कम उम्र की लड़की की अपसाधी करते हैं तो गैर कानूनी होगा जो इससे में 18 साल है उसको जो सिविल मैरिज एक्ट लाया गया था उसमें 14 साल किया गया था 1872 से एक चीज़ आप और याद लग सकते हैं 1872 में ही सबसे पहले जनगर्णा की काउंटिंग सुरू की गई थी अगला है कि अलिगर्ण मुस्लिम विसु भी जाले के स्थापना किसने की तो ये किया गया था सयद आहमद खान के द्वारा सर सयद आहमद खान इनको हम कहते हैं और किसे आधुनिक भारत का जनग करते हैं तो राजा राम मोहन राय को भारती राष्टवाद का जनग तो ये भी हम कहते हैं राजा राम मोहन राय को कन्या कुमारी का राक मेमोरियल किसके लिए समर्पित है मतलब कि जो कन्या कुमारी का राक मेमोरियल है किसके नाम पे बनाया गया है तो ये है स्वामी विवेकानंद इनके गुरु का नाम क्या था तो इनके गुरु का नाम इनसे question पूछे जाते हैं इनके गुरु का नाम था राम कृष्ण और इसके लिए इन्होंने राम कृष्ण मिश्ण के अस्थापना की 1897 में कहां पे तो कूल कत्ता में देखें ये जो भी अगर आप दो बार देख लेते हैं एक ही बार की बैठे हुए तो आपको अज़े question जो एक्ष्टा फैक्ट में याद हो जाएंगे तो राम कृष्ण मिश्ण की अस्थापना की थी इन्होंने कोल कत्ता में और इनका जो बचपन का नाम था क्या था इनका बचपन का नाम था नरेंद्र नात पर स्वामी विवेकानंद के नाम पर हर साल 12 जनौरी को National Youth Day मनाया जाता है National Youth Day मनाया जाता है National Youth Day को आप International Youth Day से Confuse नहीं करेंगे क्योंकि वो 12 अगस्ट को मनाया जाता है International Youth Day तो National को आप International से Confuse नहीं करेंगे बढ़ दें आगे अगला कोश्चन है कि 1873 इस भी में सत्यसोदक समाज के अस्थापना किसके द्वारा की गई थी तो सत्यसोदक समाज के अस्थापना की गई थी जोतिवा बाई फूले के द्वारा अगला है कि किस धर्म सुधारक की 1875 में आरे समाज के अस्थापना की थी आरे समाज की तो आरे समाज की टेग लाइन क्या थी तो आरे समाज की टेग लाइन थी गो बैक टू बेदास मतलब की बेदो की ओर लॉड चलो बेदो की ओर लॉड चलो इसमें मुर्ति पूजा नहीं होता था रामकृष्ण मिस्टन के स्थापना किसके द्वारा की गया था तो ये थे बिबेका नंद जो कि उनके सिस्थे थे आगे बढ़ते हैं तो तहजीब उल एकलाग के रसिनाकार कौन है तो ये है सरसेद आहमद खान किसने कहा था कि अच्छा सासन स्थाना पन्ने नहीं है तो ये कहा गया था स्वामी दयानंद सरसती के द्वारा इस तरह जो भी कथन है ये कई बार पूछे जाते हैं जैसे कि हे राम हे राम किसने कहा था तो महत्मा गांदी के द्वारा अराम हराम है किसने कहा था यह आपको बताना होगा अराम हराम है यह किसने कहा था यह आप हमें कमेंट करके बताईए भारत के पहले कई पदों पे लाने वाले यह बेखती है तो आपको कमेंट करके बताना होगा कि इनका नाम क्या था बेदो की ओर लौड चलो यह नारा किसन प्रात्ना समाज के संस्थापक कौन थे तो यह थे आत्माराम पांडूरंग प्रात्ना समाज के संस्थापक थे आगे बढ़ते हैं तो स्वामी दयानंद सरस्थी का मोल नाम क्या था तो इनका मोल नाम था मोल संकर मतलब की पुराना नाम जैसे की आप विवेकानंद का नाम प्रातना समाज के इस्थापना किसके प्रेडा के फल सरोप हुई अभी आपने देखा है कि प्रातना समाज के अस्थापना किसने की आत्मा राम पांडू रंगने लेकिन किसके कहने पे हुई तो ये थे केसो चंद्र सेन अगला है कि 19 सदी के उत्तरार्द में नौ हिंडुवाद मतलब कि नियो हिंदुजम के सरोसेष्ट प्रतिनिरी कौन थे तो ये थे स्वामी बिभीकानंद और इनके बच्पन का क्या नाम था नरेंद्रनाथ आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि राजा राम मोहन राय के इंगलेंड जाने के पश्चात कृष्णे ब्रहम समाज की बागदोर संभाली तो ये थे राम चंद्र बिद्या वागीस और आपको ध्यान होगा कि राजा राम मोहन राय इंगलेंड में ही थे तो उनकी वहीं पर मृत्तिव हो गई थी यही क्वेस्चन कई बार पूचा गया है कि कौन समाज सुधारक है जिनकी मृत्तिव देश से बाहर हुई तो ये थी राजाराम मोहन राय कहां पर मृत्तिव हो थी तो इंग्लेंड में हला कि जब वो इंग्लेंड चले गए तो उस समय जो ब्रह्म समाज था राजाराम मोहन राय ने ब्रह्म समाज के अस्थापना किये थी तो ये जो ब्रह्म समाज था इसको रामचंद्र विद्यावागिस ने देखना सुरू कर दिया राजाराम मोहन राय और डेविस हेयर किसकी अस्थापना से जुड़े थे तो ये हिंदू कालेज के अस्थापना से दोनों लोग जुड़े थे डेविस हेयर और राजाराम मोहन राय देवबन आंधोलन से जुड़े उस विद्वान का नाम बताईए जिन्होंने स्वतनतता अंधोलन में महत्पूर्ण भूमिका निबाई तो ये थे अबुलकलाम अजाद देवबन अंधोलन और स्वतनतता अंधोलन दोनों में इनकी महत्पूर्ण भूमिका थी नाम था अबुलकलाम अजाद तो आसा है कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा अगर आपने नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसे दबा कर आप इसे जरूर लाइक कर लिजे आगे बढ़ते हैं तो स्वामी वीवेकानन्द ने राम कृष्ण मिशन के अस्थापना कब की थी तो देखिए 1896 या फिर 1897 ये दोनों उत्तर मिलता है हला कि कई जगा 1897 ये आपको उत्तर मिलेगा इनका एक क्वेस्टन स्वामी वीवेकानन पर और पूछा जाता है कि ये इनका जो सिकागो में स्पीच था आपने सुना होगा कि ये अमेरिका गए थे वहाँ पर इन्होंने एक स्पीच दिया था जो कि काफी चर्चित हो गए तबी से तो ये इन्होंने दिया था 1893 में वहां से आने के चार साल बाद इन्होंने जो राम किष्ण मेशन के अस्थापना की थी कलकत्ता में तो ये चानबे ना होकर संतानबे है वैसे अगर आपसन में संतानबे ना होकर कल चानबे राता है तब भी आप इसे ट्रिक कर सकते है महराष्ट के कि सुधारक को लोग हीटवादी कहा जाता है तो ये हैं गुपाल हरी देश मुख गुपाल हरी देश मुख महाराष्ट के थे ये इनको लोग गीतवादी कहा जाता है सिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में विबेका नंदर ने भाग लिया था या आयोजन कब हुआ था तो देखे एक क्वेश्चन पूछा गया तो ये हुआ था सितंबर 1893 में अभी हमने आपको बताया है तो वहाँ पर क्या था कि सभी लोग मतलब सभी धर्म के प्रतिनिदी आये थे और सभी लोग बोल रहे थे बाद में जब इनको टाइम मिला तो इनसे पहले लोग कर रहे थे कि ये क्या बोलेंगे हिंदू धर्म के लिए आये हैं लेकिन जब इन्होंने बोलना सुरू किया तो लोगों ने बहुत ध्यान से बहुत देर तक सुना और उसी समय से ये चर्चा में आ गए रामकृष्ण परमहंस का पूरा नाम क्या था तो ये था गदाधर चटो पध्यार रामकृष्ण परमहंस जो की सुवामी विवेकानांद के गुरू थे इनका पूरा नाम था गदाधर चटो पध्यार तो आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि बहावी अंदुलन का मुख्य केंदर क्या था बहावी अंदुलन तो ये था पटना बिहार का पटना और वही बिहार जो की पहले जारकंड को ले करके था लेकिन बाद में जारकंड बढ़ गया तो बहावी अंदुलन का मुख्य कें तो इसके हेट थे लखनौ में बेगम हजरत महल इनके पती को कई पहले की युद में मार दिया गया था तो इनों ने मतलब की आगे इनों ने रहा 1877 की क्रांती में भारत में दास पर्था को कब अबायद घोसित कर दिया गया तो यह था 1843 यहां पर दास पर्था जो थी उसमें लोगों को दास बना के बेचा और खरीदा जाता था इसको अबायद घोसित कर दिया मतलब कि बैन कर दिया गया भा लाड महकाले के कहने पर की गई थी और किस ने किया तो लाड बिलियम बैटिक नहीं किया था बेदो में संपुर सच्चा ही नहीं था या ब्याख्या किस के द्वारा की गई थी तो स्वामी दयानौन सवरस्थी के द्वारा इनका मूल नाम क्या था तो मोल संकर इन्होंने किसकी अस्थापना की थी तो आरे समाज की इनका टैग लाइन क्या थी तो बेदो की और लॉड चलो ये सारे क्वेस्टन कई बार इनसे पूछे गया है बेदो की और लॉड चलो आगे बढ़ते हैं तो रामकृष्ण परमहंस का जनमस्थान कहां पे था तो ये था हुगले जिला गाओं का नाम था कमारपुकुर गाओं कमार्पुकुर गहां भुगली जिला अ इसलिया आप देखेंगे कि इनका जो मतलब आस्रम बनाया गया रामकृष्ण पराभाश्चन के नाम ते यह भी खलकत्ता में आप्ड़ा, इसका मुख्याल नियुक्ष्ण को होई तो यह है बेलूर में। तो बेलूर में और ब्रह्म समाज की सिधानत पे अधारी था तो ये था एकस्विर वाद पे देव समाज के संस्थापक कौन थे तो ये थे सिव नरायन अगनी होतरी देव समाज संस्थापक का संस्थापक सिव नरायन अगनी होतरी थे महाराष्ट का सुकुरात किसे कहा जाता है ये थे महादेव गोबिंद रानाडे इनको सुकुरात कहा जाता है महाराष्ट का स्वाइम विविकानन की सस्थान पे हुए धार्मिक सम्मेलर में प्रसीद हुए थे तो ये था सिकागो इयर भी आपसे पूछा जाता है सुधार्ड और इन्हों ने ब्रह्न समाच के स्थापना भी की हुई ति और इन्हों ने हिंदू कालेज के स्थापना की कई काम इन्हों ने किए जैसे सबसे बड़ा काम सुधिय परता को बेन कराना उस समय जो बैपारी aggregate वो जब कहें जाते थे जैसे कि उस समय यात्रा के वही साधन थे बैलगाडी तो जब भी कहीं जाते थे बैलगाडी से बैपारी समान लेकर तो जहां रात हो जाती थी रुखते थे वहाँ पे चोड़ डांकुओं का प्रकोब बहु जा दे था तो इन्हीं के समय पे डांकुओं पर भी करवाई की ग का पूरा नाम मोल संकर था और इन्होंने कहा था कि बेदो कि यो लड़ चलो किस वर्व को सबसे पहले पच्छमी सब्वेता ने प्रभावित किया तो जो सिच्छित लोग थे वही लोग सबसे पहले पच्छमी सब्वेता से प्रभावित हुए पच्छमी सब्वेता का मतल होगा वहाँ पर क्या चल रहा है आगे बढ़ते हैं तो M.C. सीतलवार, V.N. राव और अल्लादे किष्ण स्वामी एयर प्रक्षाद सदसे थे किसके यह थे मदरास लेबर यूनियन के आगे बढ़ते हैं तो प्रक्षामदिया या फिर कादियानी अंधोलन कहा जाता है यह हुआ था 1889 में यह किष्ण सुरू किया था यह सुरू किया था मिर्जा गुला महमद के द्वारा किष्ण विबेकानंद को आधुनिक राश्टियां अंधोलन का अध्यात्मिक पिता के संग्या दी तो यह कहा ने सुद्धी अंधोलन का समर्थन किया तो यह था आरे समाज 1875 में स्वामी दयारन स्वस्ति के द्वारा बनाया गया था बेदो की ओर लोड़ चलो इनकी टैग लाइन थी आगे बढ़ते हैं तो वायकॉम सत्यागरा जो की 1925 में चलाया गया था कहां पे चला तो यह चला मतलब की सुरच्छा के उपाय के प्राधान किये गए तो ये था भारतिये कारखाना अदनियम 1881 है चलिए आप से दूसरा कोईशन पूछ लेते हैं आप हमें कमेंट करके बचाईए गांधी जी भारत कब है आपको ये बताना है गांधी जी भारत कब है ये आपको कमेंट करके बताना होगा ये आज के लिए आपका दूसरा इसमें था 1891 में इसमें क्या था कि जो महिला मजदूर थी उनकी सुरच्छा के लिए विबात की गई थे आगे बढ़ते हैं तो बल्लब भाई पटेल को सरदार के उपादी उनके कुसल संक्ठन चमता के कारण किस आंदोलों के दोरान दे गई थी तो ये था बार्दोली का सत्यागरा हुआ था 1827 में बार्दोली के सत्यागरा में 1927 में हुआ था इसी समय इनको सरदार के उपादी दे गई थे जो बार्दोली के महिला है थी उनके दोरा आगे बढ़ते हैं तो किस हुआ सराय के सासम काल में पहला फैक्टरी अधनियम पारित किया गया तो ये था लाड रीपन और चलिए आपसे तीसरा कोईशन पूछ लेते हैं क्योंकि अब वीडियो खतम होने वाली है तो हम तीन कोईशन कम सकें आपसे पूछ ले ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे अगर आपने इस वीडियो को सही से देखा होगा तो आपको जरूर बता होगा आप हमें कमेंट करके बताएए ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे पहला फैक्टरिय अधनियम लाड रीपन के कारेकाल में लाया गया था जो अठारो सी क्यासी में था और किस परदेश में ब्रेटिस के बिरुद बिर्सा मुंडा का संचालन रहा तो ये था छोटा नागपूर चोटा नागपूर में जो बिर्सा मुंदा का संचालन राग इसके किलाब तुब्रेटिस गौवर्मेंट के आगे बढ़ते हैं तो सार्दा मडी कौन थी सार्दा मडी तो ये थी रामकिष्ण परमांस की पतनी अब रामकिष्ण कौन थे तो ये गुरु थे स्वामी बिवे का नंद के राजा राम मुहन राय द्वारा ब्रमा समाज के स्थापना की गई थी कब 1828 में सती परता को इन्होंने कब बैन किया 1829 में इनके कहने पर किसने बैन किया तो लाड बिलियम बैटिक ने कुका अंदोलन किसने संगठित किया मतलब कि किसने इसे जोड़ा सुरू किया तो ये सुरू किया गया था गुरु राम सिंग के द्वारा दयानन स्वारसती द्वारा स्थापित क्या है तो ये है आरे समाज आरे समाज कैस था अपना की गई थी दैया नंस वरस्दी के द्वारा तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही आप इस वीडियो को लाइक करने के साथ अपने दोस्तों में जरूर सेहर करिए इस वीडियो में हमने तीन कोईस्टन पूछा है आप उसका उत्तर कमेंट करके जरूर बताएं और इसका पीडियो डाउनलोड कर सकते हैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जा चुका है